हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही खुश हैं, मस्त हैं और मन लगाकर पढ़ाई तो कर रहे हैं। ऐल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड्स क्या होते हैं उनके बारे में बात करते हुए हम लोग आज उनकी सामान्य जानकारी और उसके साथ ही विरचन की विधियों पर भी डिस्कस करेंगे। किसके? ऐल्डिहाइड और कीटोन के। ओके, इसके अंदर अपन ऐल्डिहाइड कीटोन को एक साथ पढ़ेंगे क्योंकि दोनों जो हैं एक दूसरे के क्या होते हैं, समावयवी होते हैं, इसलिए हम लोग इनको एक साथ एक दूसरे से कंपेयर करते हुए पढ़ेंगे ताकि चीजें आपको जल्दी समझ में आए। ये एक नया, मतलब कि यूं कह दूं कि मैंने एक नई चीज को अप्लाई किया है, मैं चाहती हूं कि आपको वो चीज वैसे समझ में ज्यादा अच्छे से आएगी। ओके बच्चा, चलिए शुरू करते हैं अपना फर्स्ट जो अपन पढ़ने वाले हैं। हम पढ़ेंगे सबसे पहले सामान्य परिचय किनका, ऐल्डिहाइड और कीटोन्स का। तो ध्यान देंगे सभी बच्चे, ऐल्डिहाइड कीटोन जो है, ऐल्डिहाइड जो कीटोन है उसमें क्या हो रहा है कि अपने पास सबसे पहले अपन देख रहे हैं कि अपने पास क्या है, अपने पास ऐल्डिहाइड कीटोन की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर आप देखते हैं कि यहाँ पर C double bond O group है। आप में से कितने बच्चे हैं जो इसको जानते हैं? फटाफट मुझे कमेंट में बताओ कि यस मैम हमें पता है कि ये क्या है। क्या है बेटा ये? ये कार्बोनिल समूह है। क्या है बेटा ये? एक कार्बोनिल समूह है, राइट। ये कार्बोनिल समूह है, इसे कार्बोनिल समूह कहते हैं, ठीक बात है। सेकंड, यदि इसकी दोनों संयोजकताएं हाइड्रोजन से अथवा एक संयोजकता हाइड्रोजन से व दूसरी संयोजकता आर से हो तो ऐल्डिहाइड बन जाता है। ध्यान देंगे, ये कह रहे हैं कि कार्बोनिल है, उसकी दो संयोजकताएं हैं, राइट। एक संयोजकता पर हाइड्रोजन, दूसरी पर भी हाइड्रोजन हो सकता है, मे बी दूसरी पर हाइड्रोजन और आर भी हो सकता है। और ये आर जो होता है वो क्या होता है बेटा, एल्किल समूह होता है, राइट। बात क्लियर हो गई है। तो आप मेक श्योर कि चीजों को इस तरह से ही पढ़ें ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाएं। तो H और H से होगा तो भी, और H की जगह एक साइड R होगा तो भी क्या हो सकता है, वो होता ही है ऐल्डिहाइड, राइट। सेकंड ये कह रहा है कि आपके पास यदि क्या हो, कार्बोनिल हो और उसकी दोनों संयोजकताओं पर आर आर हो तो हम लोग उसे क्या कह सकते हैं बेटे, हम उसे कीटोन कह सकते हैं। ओके, बात समझ में आ गई। फटाफट चलते हैं आगे। ऐल्डिहाइड व कीटोन को सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं, कार्बोनिल समूह कहते हैं। जो ऐल्डिहाइड कीटोन के साथ जुड़ा हुआ होता है उसे कार्बोनिल ग्रुप कहा जाता है। यानी ऐल्डिहाइड कीटोन को एक सामान्य भाषा में यदि मैं बात करूं तो कार्बोनिल के नाम से जाना जाता है। जिस चैप्टर का नाम जो है उसे कार्बोनिल युक्त यौगिकों के नाम से जाना जाता है। जनरली पहले जो इसका नाम था वो यही था, कार्बोनिल युक्त यौगिक। और कार्बोनिल युक्त यौगिकों में कौन कौन आता है? ऐल्डिहाइड, कीटोन और carboxylic acid आता है। क्लियर? आ जाइए, इनका सामान्य सूत्र क्या होता है राजा? इनका सामान्य सूत्र होता है C N H two N O. H two N O O तो क्या है? कार्बोनिल का ऑक्सीजन है जो हमेशा रहेगा स्टेबल। आपके कार्बन और हाइड्रोजन की संख्याएं बदल सकती है। चलो ओके, समझ में आ गया? तो फटाफट लिखेंगे सभी बच्चे यस मैम, जल्दी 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 बेटा, जल्दी लिख दो फटाफट फटाफट, ताकि बात क्लियर हो गई है तो जल्दी से। ओके चलो, ओके डन, आ जाइए। अब आता है कि कार्बोनिल जो यौगिक होता है ये क्वेश्चन आता है, ठीक है, कार्बोनिल यौगिक की संरचना पर क्वेश्चन आता है, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, तभी मैं लिख कर लाई हूँ आपके लिए इतना कॉन्सेप्ट है ना। इसका प्रश्न आता है एग्जाम में, दो नंबर का क्वेश्चन आता है। ओके, तो ध्यान से सुनेंगे सभी बच्चे। क्या है कि कार्बोनिल जो समूह है उसमें कार्बन और ऑक्सीजन दोनों ही sp2 संकरित अवस्था में है। आप सबको इलेवेंथ में संकरण पढ़ाया गया है, बहुत अच्छे से आपको आता भी है, नहीं भी आता तो कोई बात नहीं, एक बार ध्यान दे लेना कि कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है तो एक एस और तीन पी कक्षक भाग लेके sp3 बनाते हैं। अगर कार्बन कार्बन के बीच द्विया बंध होता है तो दो भाग लेकर के sp2, S और पी के दो कक्षक sp2, और वहीं पर ट्रिपल बॉन्ड होता है तो राजा क्या बन जाता है, sp संकरण बन जाता है। अब आप सब ध्यान से देखें तो आप देखिए कार्बोनिल में कार्बन और ऑक्सीजन के मध्य कितना बंध है, द्विया बंध है, तो कौन सा संकरण होगा, sp2, राइट। जल्दी से बता दो यस मैम, अगर बात समझ में आ गई है तो। तो यहाँ पर लिखा है कार्बन की परमाणु क्रमांक और ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना है, आठ, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा गया है वन एस, अगर आपको यूं ध्यान ना दे तो ये लो ऊपर लिख देती हूँ। क्या बताया गया है, one S two, two S two, two P two, one S two, two S two, two P four, okay, two P four, ठीक है बेटे। तो ये ऑक्सीजन और कार्बन का क्या है राजा, ये है आपका क्या, ये है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, या फिर हम बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। क्या बोल सकते हैं इसको, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। ओके, ठीक है जी, बात समझ में आ गई। तो कार्बन के तीन sp2 संकर कक्षक तीन सिग्मा बंध का निर्माण करते हैं। तीन सिग्मा, कार्बन के तीन sp2 संकरण, sp2 का मतलब होता है एक s और दो p कक्षक, राइट। तो टोटल कितने कक्षक हो गए? तीन कक्षक सिग्मा बंध का निर्माण करते हैं। कार्बन व ऑक्सीजन पर एक एक अर्धपूर्ण असंतृप्त पी कक्षक शेष रह जाता है, जो पार्श्विक अतिव्यापन यानी पश्च आबंधन से पाई बंध का निर्माण करता है। अभी मैं दिखाऊंगी आपको बनाकर, राइट, ताकि आपको समझ में आ जाए। ये बात तो ध्यान रखना, इस पॉइंट को थोड़ा ध्यान रखना कि कार्बन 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 व ऑक्सीजन में क्या होता है। पी कक्षक की बात करूं तो एक एस कक्षक होता है और पी में तीन कक्षक होते हैं, ठीक है। ये एस और ये पी, सभी बच्चे ध्यान देंगे। एस और पी, पी में दो तो भाग ले लिए, पर एक जो है वो कक्षक खाली है, जो क्या करेगा, पश्च आबंधन करेगा, पश्च बैक बॉन्डिंग करेगा। तो ये जो अर्धपूरित कक्षक होगा लास्ट वाला, वो कक्षक क्या करता है, वो भी संकरण में भाग लेता है और पश्च आबंधन कर देता है, राइट। चले आ जाइए। ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता ज्यादा होती है, सही बात है। इसके कारण पाई बंध में इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की ओर होते हैं, सही बात है। जो खाली कक्षक होते हैं, जो रिक्त कक्षक होते हैं, वो रिक्त कक्षक क्या करते हैं, पाई बंध बनाते हैं। आप सब जानते हैं ना पाई बंध का मतलब क्या होता है। जब क्या होता है, अक्षीय अतिव्यापन होता है, यानी दो कक्षक इस तरह जुड़ते हैं तो सिग्मा बंध बनता है। वहीं पर दो कक्षक यदि क्या होते हैं बेटा, दो कक्षक समपार्श्विक जुड़ते हैं, इस तरह जुड़ते हैं, तो उनके मध्य कौन सा बंध बन जाता है, पाई बंध बन जाता है, राइट। तो अक्षीय अतिव्यापन में सिग्मा बंध और पार्श्विक अतिव्यापन में पाई बंध का निर्माण होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई है, जिससे ऑक्सीजन पर आंशिक ऋणावेश और कार्बन पर आंशिक धनावेश आ जाता है। अतः कार्बोनिल जो ग्रुप होते हैं वो कैसी प्रवृत्ति के होते हैं, ध्रुवीय। ये बात मेरी बताई हुई है कि जब भी किसी भी तत्व में, यौगिक में उपस्थित तत्वों पर पार्श्विक चार्ज आ जाते हैं, धनायन या ऋणायन आ जाता है, तो वहां पर क्या हो जाता है, धनायन ऋणायन आने की वजह से वहां पर उन पर ध्रुवता आ जाती है, या यूं कहूं कि वो आवेशित हो जाते हैं, तो वो ध्रुवीय कहलाते हैं। क्लियर। तो ध्रुवता के कारण उन पर क्या आ जाता है, बंध की प्रवृत्ति भी ध्रुवीय हो जाती है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख देंगे यस मैम। चलते हैं आगे। अब आता है आपके सामने कार्बोनिल ग्रुप जो ऐल्डिहाइड और ketone दोनों में उपस्थित है, राइट। तो अब ऐल्डिहाइड और ketone दोनों में उपस्थित होने की वजह से अपन देखते हैं कि यहाँ पर ऐल्डिहाइड और यहाँ पर ketone दोनों में ही कार्बोनिल समूह आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है।
सभी बच्चों को दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दे रहा है। तो कार्बोनिल जो ग्रुप है उसके attached to the end carbon है ना, तो यहाँ पर कार्बोनिल ग्रुप में एक आर एक एच, यहाँ पर दोनों तरफ क्या है आर। ये बेटा समान भी हो सकते हैं और भिन्न भिन्न भी हो सकते हैं, इसमें कोई वो ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ऐल्डिहाइड कीटोन का फीचर समझ में आ गया कि carbonyl group attach to the carbon that is not at the end of the chain, यानी कि जो श्रृंखलाएं बनती है उनके अंतिम कार्बन से जुड़ा हुआ हो ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन अपने पास एक कार्बन की श्रृंखला जो है वो किसके साथ जुड़ सकती है, कार्बोनिल ग्रुप के कार्बन से जुड़ी हुई होनी चाहिए। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। चलती हूँ आगे। अब यहाँ पर सामने स्क्रीन पर कार्बोनिल ग्रुप दिखाई दे रहे हैं दोनों, ठीक बात है। यहाँ पर आर की जगह एच भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ आर आर हो गया, दोनों के बीच में रेजोनेंस दिखाया गया है। अनुनाद आप जानते हैं ना, किसी भी मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर को एक से अधिक तरीके से रिप्रेजेंट करना अनुनाद कहलाता है। ओके, तो यहाँ पर आगे कार्बन प्लस और यहाँ पर आगे ऑक्सीजन के बाह्यतम कक्ष के इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के ऊपर क्या चार्ज आ गया, माइनस। क्यों आ गया? क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन के बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छह, छह में से दो बंद में भाग ले ले तो चार ही बचते हैं, राइट। चार यानी दो लोन पेयर, लेकिन यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं, इसकी वजह से यहाँ पर कौन सा चार्ज कंटेन हो गया, माइनस चार्ज। ओके, अब ये क्या कह रहा है, अब ये कह रहा है कि यहाँ पर जो बंध बन रहे हैं, कार्बन के ऊपर बंध, ऑक्सीजन के ऊपर बंध, ठीक है, कार्बन ऑक्सीजन के बीच में जो बॉन्डिंग दिखाई दे रही है वो लोन पेयर की दिखाई दे रही है, ठीक है। कैसे है, कार्बन, कार्बन का अगर आपको क्या दिखाऊं, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो one S two, two S two, two P two, ठीक है। ऑक्सीजन का one S two, two S two, two P four, ठीक है, यानी कि एस और पी, एस और पी, ठीक है, संकरण में भाग ले रहे हैं। कार्बन का एस पी, ऑक्सीजन का भी एस पी कक्षा, ठीक है। कैसे, जरा ध्यान देंगे, यानी कि कार्बन के पास में चार कक्षक है, एक, दो, तीन और चार। ऑक्सीजन, राइट, ऑक्सीजन के पास में क्या है, ऑक्सीजन के पास में दो, दो, चार, ठीक बात है। कार्बन के चारों में एक एक इलेक्ट्रॉन है, जबकि ऑक्सीजन में एस के पास दो है, पी के पास में कितने हैं, चार हैं, ठीक बात है, बात समझ में आ गई। अब ये कह रहे हैं कि आपके पास, इनके पास में क्या है, ये बंद बन रहा है, ठीक है। बोलो जल्दी यस और नो, जल्दी बताओ जल्दी।
ये बंद बन रहा है इनके साथ, ये बंद बन रहा है, ये बंद कैसा बन रहा है, अक्षीय, है ना, सही है, ये बंद बन रहा है, तो इस बंद का नाम क्या हुआ, सिग्मा बंद। वहीं पर ये क्या करेंगे, अब ये और ये आपस में क्या करेंगे, बंद बनाएँगे। जब ये बंद बना रहे हैं तो उस दौरान क्या होगा कि ये समपार्श्विक अतिव्यापन कर रहे हैं, तो ये कौन सा बंद बनाएँगे, पाई बंध। बात समझ में आ गई, हाँ या ना? पर यहाँ पर तो ये बंद, यहाँ पर आप देखेंगे कि अपने पास जो मॉलिक्यूल है, अपने पास जो मॉलिक्यूल है उसके अंदर क्या है, जरा ध्यान देना सभी बच्चे, अपने पास जो मॉलिक्यूल है उसमें क्या है, ये बंद है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर, लेकिन ये तो बंद बन सकता है क्योंकि इनके पास एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये पाई बंद बन गया। लेकिन ये नहीं, यहाँ पर क्या है, डबल बॉन्ड, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन पहले से मौजूद है, ये कक्षक रिक्त है ही नहीं। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी, यहाँ तक क्लियर। तो ये बंद क्या बन रहा है, यहाँ पर ये सिग्मा बंद और ये क्या बन रहे हैं, पाई बंद का निर्माण कर रहे हैं। तो ये ये दोनों एक ही पाली है बेटा, ये जो दिखाई दे रही है ये पालिका ही बताई जा रही है। तो ये जो है यहाँ पे क्या निर्माण हो गया, पाई बंद का निर्माण। तो इस प्रकार क्या बन गए, डबल बॉन्ड बन गया, ये रहा कार्बन में ऑक्सीजन और ये और ये खत्म। ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए कि कार्बोनिल में बॉन्डिंग कैसे हो रही है। क्लियर? अगर समझ में आ गया है तो फटाफट लिख देंगे यस मैम। अब आता है कि ये जब बंद बन गए तो इनके बीच का जो बॉन्ड एंगल है, जो बॉन्ड एंगल आप समझा रही हैं वो कितना होगा। हमेशा ध्यान रखो S P, S P two और एस पी थ्री की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर बंद कोण कितना होता है 180 डिग्री, एस पी टू में 120 डिग्री और एस पी थ्री में क्या होता है 109 डिग्री 28 डैश होता है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी। चलें बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट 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 लिख देंगे, जल्दी बताइए फटाफट। ओके चलूं आगे, बिल्कुल जी बिल्कुल। ये एक एस है, ये पी पी और पी है। ओके चलें, एस और पी पी के बीच में क्या हो जाता है, अतिव्यापन हो जाता है। चलूं, ओके डन, आ जाओ जी आ जाओ, चलते हैं आगे। अब आ जाओ, अगला टॉपिक आता है ऐल्डिहाइड और कीटोन का नामकरण। ऐल्डिहाइड कीटोन का जब नामकरण कर रहे हैं तो अपन नामकरण तो वैसे मैंने बताए हुए हैं आप लोगों को जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, लेकिन फिर भी यहाँ तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले बता रहे हैं कि एच सी एच ओ जब जुड़ता है तो इसके अंदर जो रूट यूज करते हैं आप होता है मैथ, यानी कि मूल नाम, उसके बाद में आप प्रीफिक्स एन और सेकेंडरी सफिक्स क्या, सफिक्स क्या लगाते हैं एन, प्राइमरी और सेकेंडरी एल, तो नाम क्या बन गया मेथेनेल।
क्लियर? शायद बात एकदम क्लियर है यहाँ पर कि नामकरण कैसे हुआ है। सेकंड एल एसिटल्डिहाइड तो है इसका रूढ़ नाम, रूढ़ नाम, और ये है इसका क्या, आई यू पी ए सी नामकरण। राइट, बात क्लियर हो गई होगी तो फटाफट जल्दी से बता दीजिए यस मैम। चलूं आगे, जल्दी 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 जल्दी। क्लियर है? यस और नो जल्दी। ये कौन सा नाम है इसका? आई यू पी ए सी। ठीक है, क्लियर है। अब आ जाते हैं आगे, इसमें सबका ऐसा ही है, एक्रोलीन ये I U P S C, croton aldehyde ये आई यू पी एस सी नाम, ये ग्लिसरल्डिहाइड और ये इसका आई यू पी ए सी नाम। तो नाम में eth n al prop two ene क्यों लगा बेटा? क्योंकि यहाँ पर क्या है, वन टू थ्री, दो पे क्या है, द्विया बंद है। दो पे क्यों काउंट किया, तीन पे क्यों नहीं? पहले जो आता है उसकी तरफ क्या होता है, द्विया बंद स्थित होता है। क्लियर? चलो आगे, तो ये हो गया ग्लिसरल्डिहाइड में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर but two ene prop n al, L तो समझ में आ रहा है किसके लिए आ रहा है, ऐल्डिहाइड के लिए। ओके, क्लियर हो गई? तो फटाफट जल्दी से उतार लीजिए ताकि आपको बात समझ में आ जाए। चलते हैं आगे, बेंजल्डिहाइड। अब बेंजल्डिहाइड में बेंजीन के ऊपर क्या लगा दिया है, सी एच ओ ग्रुप और फेनिल, फेनिल तो अपन बोलते हैं क्या, एज ए पूर्व लग्न, और मैथ एन, और ये है प्राइम, प्राइमरी सफिक्स, और ये है सेकेंडरी सफिक्स, और ये है आपका क्या, प्रीफिक्स। ओके, क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए yes ma'am. Prop ane one, okay, propanone, ketone का नामकरण आ गया। जल्दी बताओ जल्दी, यस और नो। तो ये सभी नामकरण, जैसे इसमें क्या है, four methyl pent three ene one one, four methyl क्यों यहाँ नामकरण करते हैं। देखो अपन अगर बात करें तो यहाँ पर एक कार्बन श्रृंखला है, इस कार्बन श्रृंखला की यदि आप बात करें तो इस कार्बन श्रृंखला में क्या है, कार्बन के ऊपर दो सी एच थ्री लिखे गए हैं, लिखे गए हैं। उसके बाद में ये कार्बन है, इसके बाद इसका डबल बॉन्ड आया, फिर आया सी एच, फिर आया क्या, सी डबल बॉन्ड ओ, फिर आया सी एच थ्री। तो इस कार्बन श्रृंखला में क्या है, फोर पर मिथाइल ग्रुप है। फोर पर मिथाइल ग्रुप कैसे है, जरा ध्यान दो। देखो अपने पास एक, दो, तीन और चार, ये लंबी श्रृंखला हो गई। अब एक, दो, तीन और ये चार, चार पर क्या है, मैथिल ग्रुप है कि नहीं है, और ये पांच, कार्बन श्रृंखला हो गई। अगर बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम।
ठीक है, आ जाओ। देखो यहाँ पर मैं लिखकर बता रही हूँ तुम्हें, जरा ध्यान देना, यहीं पर लिख दूं एक बार ताकि आपको समझ में आ जाए, जरा ध्यान देना। देखो C H three C H three लिख दिया, उसके बाद में double bond C H C double bond O C H three, एक लंबी श्रृंखला। तो लंबी श्रृंखला जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे, वन टू थ्री फोर और फाइव। ठीक है, अब देखो कितने पे है, चार पर मेथिल ग्रुप जुड़ा हुआ है, लंबी श्रृंखला में ये आ नहीं रहा है ना श्रृंखला में, तो यहाँ लिख दिया फोर मेथिल। ठीक है, उसके बाद में पेंट, पांच कार्बन की लंबी श्रृंखला पेंट, थ्री ईन, तीन पर क्या लगा हुआ है, द्वियाबंध। ठीक है, टू ऑन, दो पर क्या है, ketone आ गया। तो नाम क्या बन गया इसका, four methyl pent three ene two ol. शायद बात समझ में आ गई है, मैंने नामकरण अच्छे से क्लियर किया हुआ है, फिर भी मैं यहाँ पर कर रही हूँ ताकि आपको बात समझ में आ जाए। ओके डन, क्लियर। चलो फटाफट आगे के सारे फटाफट करेंगे ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। चलूं आगे, बिल्कुल। Acetone one phenyl eth one ene. ठीक है, तो ये इसको तो मैं मिटा देती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। उसके बाद में डाई डाइफिनाइल मैथ इन, डाइफिनाइल क्यों लिखा है, दो बेंजीन है, है ना, डाइफिनाइल ketone, ये क्या है इसका रूढ़ नाम। ओके, और ये क्या है इसका आईयूपीएसी नाम। ओके, बेंजोफिनोन भी बोल सकते हैं और डाइफिनाइल मेथेनोन भी बोल सकते हैं। थ्री ऑक्सो, थ्री ऑक्सो, ये तीन पर ऑक्सो ग्रुप जुड़ा हुआ है, थ्री ऑक्सो। अच्छा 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 अच्छा, यहाँ पर अपने को देखना पड़ेगा कि अपने पास अगर एक कार्बन श्रृंखला की अपन बात करें, पेंट एन वन ओ, क्या थ्री ऑक्सो पेंटेनेल, यानी अगर अपन बात करें एक दो तीन चार और पांच, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऐल्डिहाइड ketone में आपको किसका थ्री ऑक्सो ग्रुप यानी कार्बोनिल को जो है एज ए क्या मानना पड़ेगा, एज ए प्रतिस्थापी मानना पड़ेगा। ठीक है, और ऐल्डिहाइड जो है इसे क्या मानना पड़ेगा, अनुलग्न या मेन ग्रुप मानना पड़ेगा। हमेशा ध्यान रखो ऐल्डिहाइड ketone साथ में आए तो एक का ऑक्सो पूर्व लग्न लगता है और एक का एल जो है वो अनुलग्न लगता है। तो ऐल्डिहाइड ketone में साथ आ रहा है तो ऐल्डिहाइड को कम अंक और ketone को ज्यादा अंक मिल सकता है। क्लियर? हमेशा ऐल्डिहाइड ketone साथ में तो ऐल्डिहाइड को कम अंक देने की कोशिश करो क्योंकि वो वरीयता सूची में क्या लिखा गया है, ऊपर आता है। ठीक है, बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई। तो फटाफट चलते हैं आगे, ये सारे समझ में आ गए, सब क्लियर हो गए, तो अब चलते हैं अपन अपने टॉपिक पर आगे।
सभी का संरचनात्मक सूत्र जो होता है C N H two N O समान है। इसी प्रकार से क्रियात्मक समूह प्रदर्शित, समरूपता प्रदर्शित करते हैं। उदाहरण के लिए एक ऐल्डिहाइड जो है, जबकि ये है एक ketone, यानी कि ये इस चीज को क्या बताना चाहता है, ये बताना चाहता है ये परस्पर क्या होते हैं, समावयवी होते हैं। ठीक है, समावयवी समावयविता प्रदर्शित करते हैं। तो ऐल्डिहाइड ketone का क्या है समावयवी रूप, C H three C H O. ठीक है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं C H three C double bond O H. ठीक है, अब आपको क्या करना है, अगर अपने को इसमें क्या करना है, अगर अपने को इसी के अंदर वरीयता लानी है या अपन यूं कहते हैं कि अपने पास इसको चेंज करना है, तो ये कहते हैं कि ऐल्डिहाइड जो है और वो जो ketone है ये परस्पर क्या होते हैं, समावयवी होते हैं। तो यहाँ पर क्या लिख दो, C H three C H two C H O, इसे अपन यूं भी लिख सकते हैं C H three C H two C H three C H two C double bond O H. ठीक है, अब इसमें क्या चेंज किया जा सकता है, इसमें चेंज ये हो सकता है कि इसका यहाँ पर पुनर्विन्यास करो और ये यहाँ पर आ जाता है और क्या बन जाता है, ये बन जाता है C H three C double bond O C H three. तो ये परस्पर क्या है, एक दूसरे के समावयवी है, इसीलिए इन्हें आपस में ऐल्डिहाइड ketone को क्या कहा जाता है, समावयवी रूप कहा जाता है। शायद बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, चलूं आगे, आ जाओ जी। अब चलते हैं अपने अगले टॉपिक पर, जो अपना मेन टॉपिक आ चुका है। वैसे तो क्वेश्चन जहां से आना है मैंने बता दिया है, प्लीज बच्चों ध्यान से पढ़ो, चीजें क्लियर होती ही है। ओके, अब आता है विरचन की विधियां, तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे, जरा सभी बच्चे ध्यान देंगे। विरचन की विधि की मैं बात करूं तो अपन जो है बेटा तीन प्रकार से इनको डिस्क्राइब कर चुके हैं, यानी तीन तरीके से अपन कैसे लिखेंगे। तो अपन पढ़ेंगे सबसे पहले ऐल्डिहाइड, ऐल्डिहाइड व ketone की एक साथ या सम्मिलित अभिक्रिया। ठीक है, वहीं पर यदि मैं दूसरी बात करूं तो कुछ यौगिक होंगे जो केवल ketone की अभिक्रिया, केवल ऐल्डिहाइड निर्माण, निर्माण अभिक्रिया, और दूसरी आती है क्या, तीसरी आती है केवल ketone निर्माण अभिक्रिया। ठीक है, बात समझ में आ गई? फटाफट लिखेंगे जल्दी से। ओके, चलूं आगे। पर आज अपन जो है वो क्या पढ़ने वाले हैं, आज अपन जो है केवल ऐल्डिहाइड कीटोन बोथ रिएक्शन पढ़ने वाले हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं, फिर अपन इन दोनों का एक साथ पढ़ लेंगे ताकि आपकी चीजें क्लियर हो जाए। चलूं आगे, आ जाइए जी। तो सबसे पहले अपन देखेंगे ऐल्डिहाइड कीटोन बोथ रिएक्शन, यानी कि आपको ये ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, ऐसी रिएक्शंस हैं जिसे आप ऐल्डिहाइड और कीटोन दोनों को एक साथ बना सकते हैं। तो इसमें कौन-कौन सी अभिक्रियाएं हैं, तो इन्होंने कहा कि इसको भी कितने भागों में बांटा गया है, तीन भागों में बांटा गया है। कौन-कौन सी है तीन भागों में, कौन-कौन सी बांट रही हैं, तो बताया कि पहली जो रिएक्शन है, पहली रिएक्शन है आपकी कौन सी, एल्कोहलों का ऑक्सीकरण। ठीक है, दूसरा है क्या आपका, दूसरा है आपका एल्कोहल का विहाइड्रोजनीकरण, राइट। और तीसरा है आपका क्या, तीसरी रिएक्शन है आपकी बेटा हाइड्रोकार्बन द्वारा, जिसके अंदर आप दो रिएक्शन पढ़ेंगे। कौन कौन सी पढ़ेंगे, पहली पढ़ेंगे आप क्या, ओजोनी अपघटन, और दूसरा पढ़ेंगे आप एल्कीन में जलयोजन। एल्कोहलों, एल्कोहल या एल्कीन, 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 ओके। और यहाँ पर एल्काइनों का जलयोजन द्वारा। जल्दी उतारो फटाफट, चार्ट में इजी हो जाता है ना, बिल्कुल हो जाता है, फटाफट उतार दीजिए। क्लियर है, बात समझ में आ गई? ओके डन। अब चलते हैं पहली रिएक्शन पर। पहली रिएक्शन कौन सी है? पहली रिएक्शन है एल्कोहलों का क्या? ऑक्सीकरण, ठीक है। अब अल्कोहल का जो ऑक्सीकरण होता है, आप सबको पता है, ऑक्सीकरण का मतलब होता है अल्कोहल का ऑक्सीकरण करना मतलब हाइड्रोजन का निकलना या फिर ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक है, ऑक्सीकरण होता है। आपको मैंने एक ट्रिक बताई थी, अल्कोहल से ऐल्डिहाइड, ऐल्डिहाइड से या फिर कीटोन या फिर कार्बोक्सिलिक अम्ल, यानी ऑक्सीकरण तब तक करो अल्कोहल का जब तक कि अम्ल ना बन जाए। लेकिन अल्कोहल आपको लिखना है और अल्कोहल में आपको देखो दो चीजें हैं, जरा ध्यान देना सभी बच्चे। अल्कोहल जो है बेटा उसका ऑक्सीकरण करने के लिए कई मेथड है, ठीक है, पर ध्यान दो, अगर आप K two C R two O seven लेते हैं या के एम एन ओ फोर लेते हैं तो ये प्रबल ऑक्सीकारक है जो इसको ऐल्डिहाइड कीटोन में तो बदलेंगे और वो आगे भी बदल सकते हैं और इसको ऑक्सीकृत करके एसिड भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको केवल क्या चाहिए, आपको केवल ऐल्डिहाइड चाहिए या फिर कीटोन चाहिए। आपको क्या नहीं चाहिए, आपको क्या नहीं चाहिए बेटा, आपको जो है वो अम्ल नहीं चाहिए, अम्ल नहीं चाहिए। तो आपको ऐसा अभिकर्मक लेना है लाइक पीसीसी, पायरिडीन क्लोरोक्रोमेट, क्रोमेट। ये एक ऐसा अभिकर्मक है, ऐसा रिएजेंट है जो क्या करता है, अल्कोहल को केवल किसमें ऑक्सीकृत करता है, ऐल्डिहाइड और कीटोन में ही ऑक्सीकृत करता है, अम्ल में ऑक्सीकृत नहीं करता है। इसीलिए पीसीसी को यूज किया जाता है। ये कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है बेटों, तो प्लीज ये याद रखना कि के एम एन ओ फोर लेकर भी आप ऑक्सीकृत कर सकते हैं, बट इसकी मतलब कि ऐसी संभावना रहती है कि ये अम्ल बना देगा क्योंकि प्रबल ऑक्सीकारक है। लेकिन पीसीसी जो है वो केवल और केवल जो अल्कोहल है उसे ऐल्डिहाइड और कीटोन में ही बदलता है। राइट, बात समझ में आ गई तो फटाफट लाइक कर दो और लिख दो यस मैम। सभी बच्चे फटाफट फटाफट फटाफट, क्लियर हो गई बात। तो अपन सबसे पहले अपन जो है पीसीसी का उपयोग करते हुए अपन लिखते हैं C H three C H two O H, वही मैं लिखती हूँ C H three C H O H C H three, यानी ये एक डिग्री अल्कोहल है और ये दो डिग्री अल्कोहल है।
क्लियर, बात समझ में आई? तो एक डिग्री अल्कोहल का यदि आप ऑक्सीकरण कर रहे हैं पीसीसी की उपस्थिति में, और आप क्या लिख सकते हैं, K two C R two O seven लिख सकते हैं, बट मेजरली आप इसी को यूज करो ताकि हम क्या कर सकते हैं, हम इसमें से क्या कर सकते हैं, हम इसका जब ऑक्सीकरण करेंगे तो यहाँ पर अपने पास जो मॉलिक्यूल लिखा है उसे मैं खोल देती हूँ, C H three C H H और यहाँ पर ओ एच, यानी कि यहाँ से इस तरह से क्या निकल जाता है, एच टू। ओके, आपने ऑक्सीकरण लिया है तो ऑक्सीजन जुड़ करके आप एच टू ओ भी रिमूव कर सकते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर अपने पास क्या बच जाता है, सी एच थ्री सी, यहाँ पर हाइड्रोजन, दो बॉन्ड टूट गए, डबल बॉन्ड, ये क्या बन गया, एसिड ऐल्डिहाइड, राइट। बात समझ में आई, या एथेनल। ओके, चलो वहीं पर दूसरा है, पीसीसी का नाम पता है ना, पायरिडीन क्लोरोक्रोमेट। ओके, चलो आ जाओ जी, इसमें भी अपने को क्या करना है, इसमें भी अपने को ये दोनों हाइड्रोजन माइनस एच टू ओ या फिर आप एच टू रिमूव कर दें तो यहाँ पर क्या हो जाए, क्योंकि ये सब ऑक्सीकृत तो कर ही रहे हैं ना भाई, तो यहाँ लिख दिया C H three C double bond O C H three, ketone बन गया। यस और नो, जल्दी बताओ फटाफट फटाफट फटाफट, और लिख दीजिए यस मैम। आ जाओ जल्दी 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 करते हैं। सेकेंड रिएक्शन जो है वो क्या है आपके बेटा, सेकेंड रिएक्शन जो है वो है आपकी अल्कोहलों के विहाइड्रोजनीकरण द्वारा। विहाइड्रोजनीकरण द्वारा मतलब क्या है, विहाइड्रोजनीकरण का मतलब क्या है, यानी हाइड्रोजन का निकलना। ओके, यानी आपको ऐसा कोई रिएजेंट लेना है जो इसमें से हाइड्रोजन को रिमूव कर दे, ऑक्सीजन नहीं होगा वहां पर। तो वहां पर अपन देखते हैं कि यहाँ पर भी अपन सी एच थ्री किसका, एल्कोहल का ही तो कर रहे हो, C H three C H two O H. Okay, वहीं पर C H three C O H और सी एच थ्री, ये एक डिग्री है, ये दो डिग्री, क्या एल्कोहल, ठीक है, दो डिग्री एल्कोहल, ठीक है बेटे, बात समझ में आ गई। अब इसको अपन हमेशा यूज करेंगे कॉपर प्लस पाँच सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर, ये भी कॉपर प्लस पाँच सौ, कॉपर प्लस पाँच सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर। क्लियर? तो अपने पास क्या बन जाता है, अपने पास यहाँ से एक H यहाँ दिखा देते हैं खोलकर, ताकि मेरे बच्चों को कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, ये दोनों हाइड्रोजन H रिमूव हो गई और यहाँ बन गया C H three C double bond O H. आप ध्यान देना कि ये जो H है, ये जो H है अगर रिमूव हो रहा है तो ये बंद यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि ऑक्सीजन डबल बॉन्डेड होता है तो यहाँ पर दो बंद आ जाते हैं और ये बन जाता है सी डबल बॉन्ड। सिमिलरली यहाँ पर अगर आप यहाँ से लेते हैं तो ये हो जाता है एच टू रिमूव और यहाँ पर आ जाता है C H three ketone, acetone, यह एसिट ऐल्डिहाइड, यह एसीटोन। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। अब चलते हैं आगे, लास्ट जो अपनी थर्ड रिएक्शन है वो है क्या बेटा, हाइड्रोकार्बन द्वारा, हाइड्रोकार्बन द्वारा। तो हाइड्रोकार्बन में अपने पास क्या है, सबसे पहले अपने पास एल्कीन, और एल्कीन का अपने को क्या करना है, ओजोनी अपघटन, ओजोनी अपघटन। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये आपके NEET और जेई में भी बहुत बार पूछ जाती है और 12वीं के बच्चों को तो बहुत ध्यान से पढ़नी चाहिए। मैं आराम से समझाऊंगी, अच्छे से समझो, फटाफट जल्दी से सामने बोर्ड पर देखेंगे। आ जाओ बेटा जल्दी से। तो एल्कीन अपने पास है बेटा, अपने पास C H two double bond C H two, ठीक है। ओजोनी अपघटन मतलब ओजोन की रिएक्शन करानी है, ठीक है। जब ओजोन की रिएक्शन आप कराएंगे तो आपके पास कुछ इस तरह का मॉलिक्यूल आएगा, C H two, C H two, यहाँ पर आएगा ऑक्सीजन, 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 और यहाँ पर आप किसका, एच टू और जिंक की रिएक्शन करा करके आप क्या बना लेंगे, दो मोल एच सी एच ओ बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। लेकिन ये हुआ कैसे, इसकी क्रिया विधि क्या है, सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे, इधर ध्यान दो बेटा। अपने पास क्या है, C H two double bond C H two, ठीक है, और अपने पास क्या है, ओ थ्री, जिसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, जिसकी स्ट्रक्चर होती है बेटा क्या, इस तरह की, ठीक है। अपने पास ऐसी स्ट्रक्चर होती है ओ थ्री की, सही से बना देती हूँ, ठीक है। अब इसको आपको इसी तरह इसके ऊपर रखना है ट्राइंगल के रूप में। तो आप कैसे रखेंगे, आप रखेंगे इस बंद को तोड़ेंगे और आप देखेंगे सी एच टू, यहाँ पर आ गया ऑक्सीजन, यहाँ पर सी एच टू, यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ पर ऑक्सीजन और ये बंद, सही है। यहाँ पर अपने पास क्या है, ये सिंगल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड जो था ना, ये टूट जाएंगे, है ना, और यहाँ पर ये डबल बॉन्ड टूटता हुआ नजर आएगा और इसके ऊपर आपने क्या रख दिया, एक ओजोन को रख दिया है। तो आपके पास क्या बनेगा, आपके पास इस तरह से मॉलिक्यूल आ गया, C H two oxygen C H two और यहाँ पर ये, ठीक है, बंद दोनों टूट गए, बिल्कुल ये बंद टूटे हैं तभी तो ये जुड़ेंगे आपस में, ठीक। अब इसको आप इस तरह से तोड़ दो, जैसे ही आपने इसे तोड़ा तो आपके पास यहाँ पर साथ में लिखा हुआ है एच टू ओ और यहाँ लिखा हुआ है जिंक, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन जो है बेटा ये इसके साथ जुड़ेगा और क्या बन जाता है, यहाँ पर देखो ये अपने पास क्या बन गया, सी एच टू ओ, दो मोल बन गए ना। इसको खोलो, कार्बन कितने हाइड्रोजन, एक और दो, राइट, ऑक्सीजन सिंगल बॉन्डेड नहीं हो सकता, सही है, बात समझ में आ गई। ऐसे कितने हैं आपके पास, दो, तो यहाँ दो लग गए, तो एच सी एच ओ कितना हो गया, फॉर्मेल्डिहाइड। क्या नाम है इसका, फॉर्मेल्डिहाइड। ओके, बात समझ में आ गई होगी। तो इस प्रकार अब आता है यहाँ पर जब ये जुड़ता है तो जिंक और ये क्या बन जाता है, एच टू ओ टू। बेटा ध्यान दो, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जिंक ओजोनी अपघटन में जिंक को ही क्यों लेते हैं, क्योंकि जिंक जो होता है वो एच टू ओ टू जो प्रबलतम ऑक्सीकारक है, प्रबलतम ऑक्सीकारक है, उसे उदासीन, उसे उदासीन करने के लिए जिंक इसको क्या कर देता है, उदासीन कर देता है। और उदासीन करके क्या कर देता है, जिंक जो है वो एच टू ओ टू के साथ रिएक्शन करके खुद ऑक्सीजन ले लेता है और zinc oxide plus H two O को निर्माण, तो एच टू ओ बन गया, उदासीन हो गया। यस और नो फटाफट बताएंगे जल्दी से, यस मैम, ओके, जल्दी जल्दी जल्दी। ऐसे ही अगर आप ketone बनाना है, वो तो ऐल्डिहाइड था, अगर आपको ketone बनाना है तो आप देखेंगे C H three C, C H three double bond C, C H three, C H three. वहीं पर आपको ओजोन लेना है और आप सब जानते हैं कि ओजोन जब आप ले रहे हैं तो रिएक्शन कुछ ऐसे हो जाएगी, सी एच थ्री सी, यहाँ पर क्या था <clears throat> oxygen, यहाँ, यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर भी सी एच थ्री, यहाँ पर भी सी एच थ्री, और यहाँ क्या आ गया आपके पास, ठीक है। अब ये यू टूट जाएगा, ठीक है। क्या बन गया बेटे अपने पास, दो मोल क्या बन गया, C H three C double bond O C H three, साथ में क्या बन गया जिंक, ये Z N plus H two O, तो ये बन गया Z N O plus H two O. Clear? अगर ये बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, फटाफट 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 चलते हैं आगे जल्दी से। लास्ट रिएक्शन है कौन सी बेटा अपने पास, लास्ट रिएक्शन कौन सी है अपने पास, लास्ट रिएक्शन है आपकी क्या, लास्ट रिएक्शन है आपकी क्या भाई, ये आ जाओ जी। लास्ट रिएक्शन है कौन सी बेटा, लास्ट रिएक्शन है अपने पास, इसके अंदर अपने पास है क्या, एल्काइनो, एल्काइनो के क्या भाई, एल्काइनो के जल योजन द्वारा, ठीक है, बात समझ में आ गई। जल योजन मतलब एच टू ओ का जुड़ना, ठीक है। आ जाओ जी, फिर अपने पास है C H triple bond C H, अपन जोड़ेंगे इसमें एच टू ओ, तो क्या हो गया, H plus O H minus, ये टूटा, एक पर माइनस एक पर प्लस, ये प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, क्या बन गया C H three अपने पास क्या आ गया, C H two sing double bond क्या, सी एच ओ एच, राइट। अब अगर अपन इसमें क्या कर दें, अगर अपन अब इसमें से क्या निकाल दें, अगर आप क्या निकाल दें भाई, अगर आप इसमें से इसका रीअरेंजमेंट कर दें, यानी पुनर्विन्यास कर दें, रीअरेंजमेंट समझते हो ना, मॉलिक्यूल का रीअरेंजमेंट, तो यहाँ से हाइड्रोजन जो है वो यहाँ और ये डबल बॉन्ड यहाँ, तो क्या बन गया भाई, दो की जगह तीन हाइड्रोजन, सिंगल बॉन्ड हो गया, सी एच हो गया, और ऑक्सीजन के साथ में क्या हो गया, यहाँ पर ये ले लो, अब क्या हो गया भाई, सी, यहाँ पर क्या आ गया, एच, अब डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। क्लियर। अब आ जाओ, ऐसे ही अगर आपने वो करना हो, सी एच थ्री सी, यहाँ पर क्या ट्रिपल बॉन्ड क्या सी एच, हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी से जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट, जल्दी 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 बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, आ गया, तो ये सी एच हो गया। अब इसके बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ से बंद टूटा, यहाँ पर क्या आ गया माइनस, यहाँ क्या आ गया प्लस, जल्दी बताओ यस और नो। फिर क्या जोड़ दिया एच टू, क्या होता है एच प्लस और ओ एच माइनस, क्लियर। चलो आ जाओ, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, क्या हो गया C H three C O H double bond C H two. Rearrangement करो, ये यहाँ पर, ये यहाँ पर, क्या बन गया C H three C double bond O C H three, ketone का निर्माण हो चुका है। केवल ऐल्डिहाइड का निर्माण, इतना छोटा छोटा लिखना अच्छा नहीं लग रहा है ना, तो <clears throat> केवल ऐल्डिहाइड का निर्माण। ओके बेटा, समझ आ गई। आप सभी मेरे साथ साथ प्लीज बच्चों नोट्स बना लेना, रिक्वेस्ट है बेटा, क्योंकि अगर छूट गया तो चीजें आगे चली जाती हैं, फिर वो चीजें पकड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ओके, अब अपन चलते हैं इसके अंदर अपने को जो रिएक्शंस करनी है वो तीन टाइप्स की हैं, जिसमें पहली रिएक्शन है एसिल क्लोराइड, क्लोराइड या फिर हम लोग अम्ल क्लोराइड भी बोल सकते हैं, अम्ल क्लोराइड द्वारा। ठीक है बेटा, ये फेमस रेम रिएक्शन है जिसे अपन कहते हैं कौन सी, रोजनमुंड अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया, रोजनमुंड अभिक्रिया। याद रखना बेटा, ये नेम रिएक्शन पूछी जाती है। कौन सी अभिक्रिया है, रोजनमुंड अभिक्रिया, राइट। सेकंड है नाइट्राइट नाइट्राइल या फिर एस्टर, या यूं कह दें कि हाइड्रोजन साइनाइड के अपचयन द्वारा। ये भी एक फेमस नेम रिएक्शन है राजा। क्या नाम है इसका? इसका नाम है स्टीफन अभिक्रिया। ध्यान से, जरा ध्यान से, नेम रिएक्शंस आपको मैं बता रही हूँ इसलिए ध्यान से लिख लेना। ओके, थर्ड रिएक्शन जो आपकी होगी वो रिएक्शन आपकी क्या होगी? थर्ड रिएक्शन होगी आपकी हाइड्रोकार्बन द्वारा, राइट, हाइड्रोकार्बन द्वारा। अब एसिल क्लोराइड, नाइट्रिल एस्टर या हाइड्रोजन साइनाइड के अपचयन द्वारा, जिसे स्टीफन अभिक्रिया भी कहते हैं, इनको भी अपन देखेंगे कि ये रिएक्शन के बाद में आपके पास जो हाइड्रोकार्बन रिएक्शन होगी वो फिर से क्लासिफाइड की गई है, राइट। इन्हें कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में बांटा गया है। जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। पहली जो अभिक्रिया है वो अभिक्रिया आपकी है मेथिल बेंजीन, मेथिल बेंजीन या अपन यूं कह सकते हैं उसके ऑक्सीकरण द्वारा, मेथिल बेंजीन के ऑक्सीकरण द्वारा। अब मेथिल बेंजीन का ऑक्सीकरण जो है उसमें भी दो पार्ट है आपको, chromyl chloride C R O two C L two द्वारा और सी आर ओ थ्री, यानी कि ये क्रोमिल क्लोराइड द्वारा, ये क्रोमिल ऑक्साइड के द्वारा। दूसरी रिएक्शन जो आपकी है वो है पार्श्व बेंजीन के क्लोरीनीकरण द्वारा। कौन सी है? पार्श्व, पार्श्व मतलब कि अपन अगर बेंजीन रिंग को लेते हैं तो बेंजीन रिंग के पास वाले कार्बन से, राइट। तो पार्श्व श्रृंखला, पार्श्व श्रृंखला के क्लोरीनीकरण के पश्चात, यानी कि क्लोरीनीकरण के पश्चात ऑक्सीकरण, पश्चात क्या बेटा, वो के पश्चात जल अपघटन, जल अपघटन, ठीक है। और लास्ट जो थर्ड है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है आपकी कौन सी अभिक्रिया, मैं यहाँ लिख रही हूँ बेटा, ध्यान कर लेना, गाटरमान। अच्छा मैं कलर चेंज कर देती हूँ, गाटरमान कोच अभिक्रिया, गाटरमान, गाटरमान कोच अभिक्रिया। ठीक है, बात समझ में आ गई। ये रिएक्शन तो कंप्लीट हो गई, यानी आपको ऐल्डिहाइड कीटोन की रिएक्शन केवल ऐल्डिहाइड जो देंगी वो है एसिल क्लोराइड द्वारा, नाइट्रिल द्वारा और नाइट्राइल यानी कि साइनाइड, हाइड्रोजन साइनाइड के अपघटन द्वारा और हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन में तीन है, मेथिल बेंजीन के ऑक्सीकरण से, पार श्रृंखला के क्लोरीनीकरण के पश्चात जल अपघटन द्वारा और लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट गाटरमान अभिक्रिया। क्लियर, बात समझ में आ गई? फटाफट उतारेंगे जल्दी से। अब मैं चलती हूँ आगे, दूसरा चार्ट बनाते हैं अपन। कौन सा दूसरा चार्ट है? केवल कीटोन द्वारा, केवल कीटोन के द्वारा, यानी केवल कीटोन की अभिक्रियाएं कौन कौन सी है। इसमें भी आपको तीन पार्ट ही मिलेंगे, आपको ध्यान रखना है, आपको इसमें भी तीन पार्ट ही मिलेंगे। पहला वही एसिल क्लोराइड से, एसिल क्लोराइड से, ओके, पहली अभिक्रिया क्या करानी है आपको, वही एसिल क्लोराइड से। दूसरा है वही नाइट्राइल से, नाइट्राइल द्वारा ऐल्डिहाइड बनेगा। और तीसरा आपका क्या होगा, बेंजीन या उसके प्रतिस्थापन से, बेंजीन या उसके प्रतिस्थापी द्वारा। ये पता है कौन सी अभिक्रिया है? ये फ्रिंडल क्राफ्ट है, फ्रिंडल क्राफ्ट अभिक्रिया। ओके, बात समझ में आई? फटाफट चार्ट बनाओ जल्दी जल्दी जल्दी, ताकि अपन आज का टॉपिक शुरू कर सके। ओके, चले जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ। उतार लिया सबने स्क्रीनशॉट। ओके, कई बच्चे मुझे कहते हैं मैम आप थोड़ा साइड में हट जाया करो ताकि हम स्क्रीनशॉट ले लें। हाँ तो ले लो, लेकिन पता है एक बात और है, कई पहले जब मैं बोल रही होती हूँ कि स्क्रीनशॉट ले लो, तब तो आप लोग क्या कर रहे थे, क्या बोल रहे थे कि मैम पढ़ा नहीं रहे हो आप, तो बार बार यही कह रहे हो स्क्रीनशॉट ले लो। कोई बात नहीं, ये सब आपके लिए ही किया जा रहा है, इसमें आपका ही हित छुपा है बेटा, है ना। एक शिक्षक और माँ-बाप के अलावा तीसरा दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो तुम्हारा हित चाहता है या तुम्हें उन्नति करके खुश, उन्नत होकर देखते हुए खुश हो सकता है, इसके अलावा कोई नहीं। या तो टीचर ऐसा होता है जो अपने स्टूडेंट को अपने से ऊपर या ऊंचाई छूते हुए देखेगा तो वो खुश होगा, और एक माँ-बाप। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि जो बच्चा गुरु और माँ-बाप दोनों की इस बात को समझता है वो बच्चा जीवन में कभी नहीं रुकता है। इसलिए सोचो कि टीचर्स आपको क्यों कहते हैं, इसीलिए कहते हैं हम हित ही चाहेंगे बेटा आपका, ठीक है। तो फटाफट अच्छे से लिखा करो, समझा करो बातों को। चलते हैं आगे अब शुरू करते हैं अपनी पहली रिएक्शन, जो किसमें है, केवल ऐल्डिहाइड में। केवल ऐल्डिहाइड में पहली रिएक्शन का नाम क्या है? पहली अभिक्रिया है आपकी एसिल क्लोराइड, एसिल क्लोराइड या फिर अपने पास क्या है राजा, या फिर अपन कह सकते हैं हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या अम्ल क्लोराइड, अम्ल क्लोराइड, जिसका नेम रिएक्शन है, ये नेम रिएक्शन कौन सी है? रोजनमुंड, रोजनमुंड अभिक्रिया। ओके जी, यस जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो रोजनमुंड अभिक्रिया क्या है, थोड़ा सा ध्यान देना कि इस अभिक्रिया में अपन क्या करते हैं, एसिल क्लोराइड यानी आपको बेंजीन रिंग लेनी है और उस बेंजीन के ऊपर आपके पास में C double bond O C L, ये एसिल समूह तो है, यस और नो, जल्दी बुलाओ। अब इसकी रिएक्शन जब आप करा रहे हैं तो ध्यान देंगे सभी बच्चे, जब आप इसकी रिएक्शन करा रहे हैं तो आपको क्या लेना है, P D B A S O four और उबलती हुई जाइलीन। क्या लेनी है, उबलती हुई जाइलीन। जाइलीन का फॉर्मूला ये होता है, बेंजीन रिंग पर दो सी एच थ्री, उबलती हुई जाइलीन और P D B S O four आप जब लेते हैं तो आपके पास क्या बन जाता है, क्या बन जाता है, सी एच ओ बन जाता है। कैसे और ये क्यों लिए जाते हैं, P D B S O four क्यों ले रहे हैं? अगर आपको अपचयन कराना है तो केवल आप यहाँ पर पी डी यानी धातु ले सकते हैं, और धातु क्या करती है, हाइड्रोजन देती है, और वो अपचयन करके क्या बन सकता है, ऐल्डिहाइड। पर क्यों नहीं? इसलिए क्योंकि पैलेडियम जो है वो एक प्रबल अपचायक है, प्रबल अपचायक है, ठीक है, ये एक प्रबल अपचायक है। चलो मैं लिख दे रही हूँ, ध्यान करना। पीडी जो है वो एक क्या है बेटा, प्रबल अपचायक है, जो क्या करता है, ऐल्डिहाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट करेगा। लेकिन हमें ये नहीं करवाना है, इसको इसमें कन्वर्ट करने से रोकने के लिए क्या मिलाया जाता है, बी ए एस ओ फोर, जो कि एक क्या करता है, बैरियर का काम कर रहा है, एक अवरोधक का कार्य करता है, एक अवरोधक का रोधक का कार्य करता है। क्लियर? इसीलिए और इसके अंदर हमें क्या डालनी पड़ती है, उबलती हुई जाइलिन, जो इस रिएक्शन को स्मूथली करने के लिए प्रेरित करती है। बात समझ में आ गई सभी बच्चों को, क्लियर हो गई? तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। और रिएक्शन की मैकेनिज्म में आप देखना चाहें तो मैं दिखा देती हूँ कि अपने पास बेटा क्या है, अपने पास है एसिल क्लोराइड, अपन यूं लिख दें इसको, जरा ध्यान देना, C double bond O C L, ठीक है। अब अपने पास क्या है, P D B S O four है, बिल्कुल है। और ये क्या कर रहे हैं, ये हाइड्रोजन दे रहे हैं, हाइड्रोजन में ए, दो एच हैं, एक एच इसके साथ, एक एच इसके साथ जुड़ जाएगा, हाँ या ना। ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो क्या बन जाता है, C double bond O H, okay done, plus क्या बन जाता है, एच सी एल। इस अभिक्रिया को कौन सा नाम दिया गया है, रोजनमुंड अभिक्रिया। ओके, ध्यान रखना, ध्यान रखना, रोजनमुंड अभिक्रिया। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, चलूं आगे, बिल्कुल दूसरी अभिक्रिया पर आ जाते हैं। अगली अभिक्रिया है सेकंड, आपकी कौन सी, नाइट्राइल द्वारा या हाइड्रोजन, हाइड्रोजन साइनाइड द्वारा। ओके, किसका निर्माण, केवल ऐल्डिहाइड का निर्माण। अब हाइड्रोजन, सॉरी हाइड्रोजन साइनाइड है, उसका अपचयन के द्वारा लिखो, अपचयन द्वारा, ठीक है, बात समझ में आई। तो अब अपन यहाँ पर क्या-क्या देख सकते हैं, इसके अंदर आपके पास दो पर्टिकुलर चीजें दी गई हैं, जरा ध्यान देना सभी बच्चे, ठीक है। क्या-क्या है वो एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूं। तो अपने पास आर सी एच ओ है, ठीक है, सेंटर में लिख देती हूँ, आर सी एच ओ है, ठीक है। अब इसकी रिएक्शन अपने को किसके साथ करानी है, दो चीजें हैं, एक तो आपको aluminium hydride, iso di isobutyl, di isobutyl aluminium hydride, और एक आपको करानी है S N C L two plus H C L. Okay, बात समझ में आ गई होगी। ये क्या है, स्टेनस क्लोराइड, स्टेनस क्लोराइड, ठीक है, बात समझ में आई। आपको अगर ये रिएक्शन हो रही है तो इसके नाम के आधार पर एक नेम रिएक्शन है जिसका नाम क्या है, स्टीफन अभिक्रिया।
ठीक है, और इसकी उपस्थिति में भी अभिक्रिया होनी है। और दोनों के साथ प्रोडक्ट क्या बनना है, दोनों के साथ प्रोडक्ट क्या बनना है बेटे, दोनों के साथ प्रोडक्ट बनना है क्या, दोनों के साथ सेम प्रोडक्ट बनना है। आर क्या, अच्छा मैंने आर सी एन और यहाँ बनना है R C H O. Clear, बात समझ में आ गई सभी बच्चों को? फटाफट जल्दी से बता दीजिए हाँ या ना, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर? अब कैसे रिएक्शन होनी है, कैसे करना है, उसकी मैकेनिज्म जो है वो मैं अभी आपको समझा दूंगी ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। चलो ये बात समझ में आ गई सब सभी बच्चों को। तो आइसो ब्यूटाइल, डाई आइसो ब्यूटाइल, डाई इसको ऐसे भी लिखते हैं, डाई आइसो ब्यूटाइल क्या, उसके बाद में I D I B N, right. क्या है इसका नाम, क्या है, di iso B A L, sorry A L, okay, बात समझ में आ गई। और यहाँ लिख दो हाइड्रोजन, पता है क्या, di iso butyl aluminium hydride, इसको ऐसे भी लिखा जाता है, ये भी अपचयन का कार्य ही करता है। चले बात समझ में आ गई। तो अब ये उतार लेंगे, अब इसकी अपन मैकेनिज्म देख लेते हैं। तो अपने पास सबसे पहले क्या है बेटा, अपने पास सबसे पहले है क्या, अपने पास है स्टीफन अभिक्रिया। तो स्टीफन अभिक्रिया हो तो वो अभिक्रिया में अपन क्या लिखेंगे, मैकेनिज्म देखो, C H three C triple bond N plus S N C L two plus H C L plus H C L, ये क्या करते हैं, हाइड्रोजन देते हैं। यहां से बंध टूटता है, दो हाइड्रोजन है आपके पास में, एक प्लस में एक माइनस में, तो यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, आ गया, क्या बन गया, C H three C H double bond N H, right. अब इसकी रिएक्शन यदि आप किसके साथ करा दें, जल के अणु के साथ करा दें, एच टू ओ प्लस के साथ करा दें, तो या फिर सीधा ही लिख दें एच टू ओ, तो यहां पर आता है कैसा, आंशिक जल अपघटन, आंशिक जल अपघटन। पता है बेटा क्या होता है, जरा ध्यान देना बात पर। एक होता है पूर्ण जल अपघटन और एक होता है आंशिक जल अपघटन।
आंशिक जल अपघटन। क्या फर्क है बेटा इसमें पता है? इसमें फर्क ये है कि आंशिक की जब बात करते हैं तो H2O जो है वो 2H और O minus two में टूटता है। पूर्ण जल अपघटन की बात करो तो H2O जो है H plus और OH माइनस में टूटता है। ये बात आपको किसी भी किसी भी बुक में नहीं मिलेगी, है ना। हाई लेवल की जो बुक्स होती है उन्हीं में ये रिसर्च में दिया जाता है कि आंशिक जल अपघटन में H और O टूटता है, पूर्ण जल अपघटन में H और OH में तोड़ा जाता है। बात समझ में आई? सभी बच्चों को आनी ही चाहिए, राइट। तो ये ध्यान रखना कि आपको इसलिए मैंने ये बताया है। क्लियर? चलूं आगे? तो अब देख लीजिए इस तरफ थोड़ा सा, तो यहाँ पर आंशिक जल अपघटन होगा तो यहाँ पर H और O minus two, तो यहाँ से ये डबल बॉन्ड जो है NH, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ये ऑक्सीजन इसके पास और ये जो हाइड्रोजन है वो इसके पास चला जाता है और प्रोडक्ट हमारे पास क्या बन जाता है, C H three C double bond O H plus क्या बन जाता है, एन एच थ्री, राइट। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर? फटाफट फटाफट स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। ओके, चलूं आगे, आ जाओ। एक रिएक्शन और है इसी के अंदर, आप देखना चाहें तो इसी के अंदर यदि मैं बात करूं तो इसमें एक रिएक्शन आती है C H three C H two C H double bond C H C H two C H two C N, right. इसकी भी यदि आप करवाएं तो वो एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो अपने पास isobutyl, di isobutyl aluminium hydride की उपस्थिति में similarly C H three C H two C H double bond C H C H two C H two C H O plus N H three. Clear? तो इस प्रकार द्वियाबंध जो है उसका अपचयन नहीं होता है, केवल और केवल साइनाइड का ही अपचयन ये करते हैं। क्लियर बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। आइए जी, तीसरी अभिक्रिया कौन सी है? स्टीफन अभिक्रिया क्लियर हुई। स्टीफन क्यों नाम है? स्टेनस क्लोराइड की उपस्थिति में उपस्थिति में ये रिएक्शन होने की वजह से इसका नाम क्या है? इसका नाम है क्या? स्टीफन अभिक्रिया। थर्ड रिएक्शन हाइड्रोकार्बन द्वारा, हाइड्रोकार्बन द्वारा, राइट। अब हाइड्रोकार्बन द्वारा यदि आपको करना है तो अपन इसके अंदर कौन-कौन सी रिएक्शन है? अपने पास तीन रिएक्शन है। पहली, पहली रिएक्शन कौन सी थी? मेथिल बेंजीन के ऑक्सीकरण द्वारा, राइट। तो पहली अभिक्रिया है मेथिल बेंजीन के ऑक्सीकरण द्वारा। सही है बात? बिल्कुल सही है। बात समझ में आई हुई है? बिल्कुल आई हुई है, कोई दिक्कत नहीं है। चलूं आगे, तो कहा मेथिल बेंजीन के ऑक्सीकरण द्वारा। जरा ध्यान देंगे बेटा कि मेथिल बेंजीन का जो ऑक्सीकरण होता है तो अपने पास ये हो गई मेथिल बेंजीन, टोलुइन जिसे अपन कह सकते हैं। यस और नो, यस और नो, से यस और नो, यस, राइट। तो टोलुइन का जब आपको ऑक्सीकरण कराना है तो ऑक्सीकरण तो इसकी उपस्थिति में होता है K two C R two O seven, लेकिन ये प्रबल ऑक्सीकारक है तो ये यहाँ पर क्या हो जाता है, ऐल्डिहाइड तो बनता है, लेकिन ऐल्डिहाइड के बाद में क्या हो जाता है, ऐल्डिहाइड फिर से ऑक्सीकृत होकर किसमें कन्वर्ट हो जाता है, बेंजोइक अम्ल में बन जाता है। तो अपने को इसको तो रोकना है, यहाँ हमें चाहिए नहीं, हमें केवल ऐल्डिहाइड चाहिए भाई। तो हम क्या करेंगे, तो कहा कि इसको रोकने के लिए आपको दो चीजें करनी है। कौन कौन सी, आपको दो अलग अलग रिएक्टेंट्स जो होते हैं, रिएजेंट सॉरी, अभिकर्मक लेने हैं। वो कौन कौन से हैं आपको मैंने अभी बताया था। पहली रिएक्शन में अपने को क्या यूज करना है बेटा, अपने को यूज करना है सी आर टू क्या, C R O two C L two, chromyl oxide, chromyl chloride, और वहीं पर अपने को क्या यूज करना है, C R O three, chromyl oxide, right. बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को। जल्दी जल्दी क्रोमिल क्लोराइड जिसका फॉर्मूला क्या है, C R O two C L two, पता है। अब इसके साथ जब रिएक्शन की जाती है तो इसको एक नेम रिएक्शन दिया गया है जिसका नाम क्या है, इटार्ड अभिक्रिया है। बहुत बार पूछी गई है इटार्ड अभिक्रिया, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट अभिक्रिया। इटार्ड अभिक्रिया क्या है, केवल जिसमें ऐल्डिहाइड प्राप्त होता है। किसके रिएक्शन से, टोलुइन के, ट से टोलुइन, ठीक है। तो टोलुइन का आपने वो क्या करना है, ऑक्सीकरण करना है और ऐल्डिहाइड तक करना है। तो उस समय यदि आप क्रोमिल क्लोराइड लें तो वो इटार्ड अभिक्रिया हो जाती है। तो चलें रिएक्शन को चेक कर लेते हैं। इटार्ड अभिक्रिया it's a very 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 important, right. अब इनकी मैकेनिज्म देख लेते हैं, जरा ध्यान से सभी बच्चे देखेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, टोलुइन लेना है, सभी बच्चे ध्यान से, ठीक है, मैं यहाँ पर समझा रही हूँ, ध्यान दे लेना। तो अपने पास टोलुइन है, सी एच थ्री है, ठीक है। इसकी रिएक्शन आपको दो मोल क्रोम, क्रोमिल क्लोराइड के साथ करानी है, तो आपके पास क्या बनता है, ध्यान देना।
ये क्लोम, क्रोमिल क्लोराइड जो है वो O C R C L O है, ठीक है। अब यहाँ से जो सी एच थ्री है इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, H और H, ये दोनों H निकलेंगे और यहाँ पर ये दो मोल है ना, O C R C L two है, फिर O, तो ये जुड़ गए H और H, ये वाले दोनों H यहाँ आ गए, बिल्कुल आ गए। अब ये यहाँ पर जुड़ जाएंगे दोनों, ठीक है। तो क्या बनेगा, जरा ध्यान देंगे, ये बन गया बंद और यहाँ पर रहा सी एच, यहाँ रहा O C R C L two O H, ये भी O C R C L two O H. Clear, बात समझ आई। अब इसका अपने को जल अपघटन कराना है, H O H H O H ले लिया दो मोल, बिल्कुल। अब क्या करें, यहाँ से इसको तोड़ो, प्लस में माइनस में, प्लस और माइनस, यहाँ से ये टूटे, टूटे तो यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस। अब जहां माइनस है, सॉरी, जहां पर प्लस है वहां माइनस आ जाएगा, जहां माइनस है वहां प्लस। क्लियर, ठीक है। तो क्या बन गया अपने पास, अपने पास बन गया O H C R C L two O H के दो मोल, साथ ही अपने पास क्या बन गया, साथ ही अपने पास बन गया बेंजीन रिंग, और उसके ऊपर क्या बन गया, C H O H C H O H. आप सब जानते हैं कि एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकती है, तो एक कार्बन पर दो एच कभी नहीं रह सकते, माइनस एच टू और क्या बन गया बेटा, अपने पास बन गया क्या, aldehyde C H O. Clear, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, चलूं आगे, फर्स्ट रिएक्शन हो गई। अब ये सेकंड क्रोमिल ऑक्साइड के साथ, ये एक नेम रिएक्शन है जिसका नाम क्या है बेटा, इटार्ड अभिक्रिया। ओके, याद रखो ये एक नेम रिएक्शन है, इटार्ड अभिक्रिया। ओके, सेकंड रिएक्शन अपने पास है वही बेंजीन के साथ में, यानी टोलुइन की रिएक्शन जो है आपको किसके साथ करानी है, टोलुइन की रिएक्शन आपको एसिटिक एनहाइड्राइड, जिसमें अपन लिखते हैं C H three C double bond O O C double bond O C H three, right. इसको फिर से अपने को क्या करना है, यहाँ पर अपने को फिर से सी एच दिखाना है, इधर एच और इधर एच। ओके, यहाँ से बंद टूटा, टूटते ही अपन देखते हैं कि अपने पास जो मॉलिक्यूल आ रहा है वो मॉलिक्यूल क्या है। तो अपन देखते हैं कि अपन जब रिएक्शन करते हैं बेटा तो अपने पास क्या है, सी आर ओ थ्री जो ऑक्सीजन देगा, हाँ या ना, ये एक ऑक्सीजन यहाँ पर आकर के एक एच यहाँ पर और एक एच यहाँ पर आ गया। मॉलिक्यूल क्या बना, जरा सही बच्चे ध्यान देंगे, इस तरफ ओके, ये सी एच, इधर ओ, सी डबल बॉन्ड क्या ओ, इधर क्या आ गया सी एच थ्री, फिर से वही O C double bond O C H three. सबका क्लियर, बात समझ में आ गई? जल्दी जल्दी बता दो यस और नो। और यहाँ पर अपन देखते हैं कि अपने पास दो एच और एक ऑक्सीजन से क्या रिमूव हो गया, एच टू ओ रिमूव हो जाता है। क्लियर? आ जाओ जी, आ जाओ। नहीं हुआ, ये दो एच है ना, क्लियर? चलते हैं आगे। अब इसकी रिएक्शन अपने को वापस किसके साथ करानी है, दो मोल ओ एच के साथ, राइट। ये वन टूटा, ये टूटा और यहाँ से ये भी टूटे, plus minus plus minus, right. Plus के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, तो H तो यहाँ, दूसरा H यहाँ और यहाँ पर OH और ये भी OH। क्लियर? बात समझ में आ गई? तो फटाफट इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा क्या, बेंजीन रिंग पर क्या लगा दिया, बेंजीन रिंग पर लगा दिए सी एच दो ओ एच और अपने पास साथ में क्या बन गया, अपने पास बन गए दो mole C H three C double bond O O H, right. अब एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकती, क्या रिमूव हो जाएगा, एच टू ओ, और प्रोडक्ट क्या बन जाएगा अपने पास, अपने पास प्रोडक्ट बन जाएगा ये सी एच ओ। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ये भी एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, पर इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि ये एक नेम रिएक्शन है जिसका नाम है इटार्ड अभिक्रिया। क्लियर? अगर यस तो जल्दी से जल्दी से जल्दी से लिख दीजिए यस मैम, और जल्दी से जल्दी क्लास को लाइक कर दीजिए। चलूं आगे, अगर बात समझ में आ गई तो फटाफट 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 चलते हैं आगे। और अब अपनी अगली अभिक्रिया है, ये तो हो गई क्या, दूसरी अभिक्रिया हो गई क्या, जिसमें अपन को क्या करना था, हाइड्रोकार्बन में सबसे पहली रिएक्शन जो थी उसके अंदर अपन ने क्या किया, बेंजीन मेथिल बेंजीन के क्या अपचयन द्वारा नहीं ऑक्सीकरण के द्वारा, राइट कर लिया। अब चलते हैं आगे। अब आती है अपनी सेकंड अभिक्रिया जो किसके अंदर है, सेकंड अभिक्रिया जो हाइड्रोकार्बन में है उसका नाम है पार्श्व श्रृंखला के क्लोरी क्लोरीनीकरण के पश्चात क्या ऑक्सीकरण। आओ, पार्श्व श्रृंखला के क्लोरीकरण द्वारा या के पश्चात क्या भाई, के पश्चात क्या करना है आपका, सॉरी जल अपघटन, जल अपघटन। ओके जी, बिल्कुल जी, चलें जी, आइए जी, चलते हैं आगे। अब आता है अपन पार्श्व श्रृंखला में क्लोरीनीकरण। तो पार्श्व श्रृंखला अपने पास क्या है भाई, ये रही अपने पास टोलुइन, ये पार्श्व श्रृंखला है। अब इसका आपको क्या करना है, क्लोरीनीकरण कराना है, राइट। तो जब क्लोरीनीकरण कराएंगे तो क्या बन जाएगा, C H two C L plus क्या बन गया अपने पास, अच्छा सी एच सी एल और अपने पास टू एच सी एल। यस और नो, जल्दी बता दो फटाफट। अच्छा C H C L two, दो क्लोरीन और दो यहाँ पर, राइट, बात समझ में आ गई। अब अपने को इसका क्या कराना है, जल अपघटन, एच टू ओ कैसे टूटेगा, H plus O H minus, यहाँ पर से टूटा। यहां से अपन बात करते हैं अपने पास कितने, यहाँ पर यदि आपको अच्छा एच टू ओ का क्या कराना पड़ेगा, आंशिक जल अपघटन, तो अपने पास क्या बन जाएंगे, H और O, दो H plus में ये माइनस टू, तो ये Cl जो है वो H के साथ क्या बना देगा प्रोडक्ट में, टू एच सी एल प्लस क्या बेंजीन रिंग के साथ में क्या बन गया राजा, सी एच। क्लियर, बात समझ में आई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, और मैं साइड में हो जाती हूँ, आप फटाफट क्या कर सकते हैं, आप फटाफट इसको उतार सकते हैं, जल्दी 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 जल्दी। क्लियर, उतार लिया। अब आती है थर्ड रिएक्शन जिसका नाम है सबसे इंपॉर्टेंट, जैसे इटार थी, स्टीफन थी, रोजनमुंड थी, और यहाँ पर चौथी नेम रिएक्शन है क्या, गाटरमान कोच, गाटरमान कोच, इसे कोख भी लिखते हैं, कोच अभिक्रिया। क्लियर। अब गाटरमान कोच अभिक्रिया क्या है, सिंपली अगर अपन बात करें तो बेंजीन है, उसकी रिएक्शन CO प्लस HCl के साथ कराने पर आपको बेंजल्डिहाइड प्राप्त होता है। ओके डन, बात समझ में आ गई होगी। क्लियर। अब इसकी मैकेनिज्म, ये एक्चुअली निर्जल A L C L three की उपस्थिति में होता है, निर्जल A L C L three की उपस्थिति में। पर क्रियाविधि क्या है जरा ध्यान देंगे।
क्रिया विधि, सभी बच्चे ध्यान देंगे क्रिया विधि पर। क्या है क्रिया विधि, जरा ध्यान दो। आपके पास C O plus H C L है, राइट? तो आपके पास जो मॉलिक्यूल है वो इस तरह से तो है, इसको किस तरह लिखते हैं, C triple bond, yes और नो, जल्दी बता। और ये H और सी एल, यहाँ से बंद टूटे और यहाँ पर एक और यहाँ पर C, राइट? तो अपने पास क्या हो गया, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर H और यहाँ पर सी एल। क्लियर? हाँ या ना? ये क्या है, फॉर्मिल क्लोराइड, फॉर्मिल क्लोराइड जो क्या है, अस्थायी है, अनस्टेबल है, हाईली अनस्टेबल है। तो तुरंत क्या करेगा, ये बेंजीन के साथ रिएक्शन करेगा, यहाँ से H, यहाँ H, C double bond O, C L, यहाँ से टूटा, ये यहाँ से टूटा और ये यहाँ जाके अटैक। प्रोडक्ट क्या बन गया, C double bond O H, C double bond O H. Clear? बात समझ में आ गई, बेंजल्डिहाइड बन गया, हाँ या ना? जल्दी बताओ फटाफट फटाफट फटाफट, बात क्लियर हुई या नहीं सभी बच्चों की, जल्दी बता दीजिए, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर है यस और नो, फटाफट बताओ जल्दी से। क्लियर है बेटा? बहुत ही आराम से मैंने समझाया है कि रिएक्शन कहाँ से क्या बन रही है, कहाँ से क्या टूट रहा है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है, तो जल्दी से इसको फटाफट आप उतारेंगे। और मैं बार-बार कह रही हूँ, चीजों को जितना प्रैक्टिस करोगे, देखो कहने को तो मैं उतार के भी ला सकती हूँ ना, कोई इशू नहीं है, मुझे तो पढ़ाना है और आपको पढ़ना है, लेकिन मैं हाथ से खुद आपको कौन सा बंद टूटता है, कौन सा जुड़ता है बता रही हूँ। इसके पीछे क्या रीजन है, इसके पीछे यही रीजन है बेटा कि आपको चीजें अच्छे से समझ में आए। ओके, बात समझ में आ गई तो फटाफट फटाफट जल्दी से कर दीजिए, जल्दी से लिख लीजिए। क्लियर? अब चलते हैं आगे। केवल ऐल्डिहाइड की अभिक्रिया, केवल सॉरी केवल कीटोन की अभिक्रिया, केवल कीटोन की अभिक्रिया। चले, यस और नो जल्दी बताओ। चले आ जाओ। अब केवल कीटोन में पहली अभिक्रिया कौन सी है? वही एसिल क्लोराइड से।
एसिल क्लोराइड से। एसिल क्लोराइड में कौन सी अभिक्रिया? तो कहा गया कि सबसे पहले आपको आर एम जी एक्स की क्रिया कैडमियम क्लोराइड से करानी है, तो आपके पास क्या बनेगा पता है? आपके पास बनेगा, अपन क्या लिख लेंगे, इसके दो मोल, तो अपने पास बनेंगे are to C D plus क्या एम जी क्या एक्स और सी एल। ठीक है, बात समझ में आई? ये दो मोल है ना अपने पास, तो आर एम जी एक्स के दो मोल। क्लियर? अब आपको इसकी रिएक्शन किसकी, आर टू सी डी की रिएक्शन किसके साथ करानी है? Acyl chloride, C H three C double bond O C L. यहाँ पर आप चाहें तो आर की जगह सी एच थ्री भी लिख सकते हैं। ओके, चलो आ जाओ। तो यहाँ पर अपने पास ये सी एल हो गया, जल्दी बताओ फटाफट। तो यहाँ अपन ने क्या लिख दिया, R two C D. Clear? जल्दी बोलो यस और नो। तो अपन क्या करेंगे, अब इसकी रिएक्शन कराएंगे, तो यहाँ से ये टूटा, यहाँ से ये आर दो जो है वो टूटे, तो यहाँ क्या बन गया, C H three C double bond O R plus क्या R C D C L. Yes और नो जल्दी बताएंगे फटाफट फटाफट फटाफट, सभी बच्चे जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर हो गई बात तो जल्दी से बता देंगे। ओके, आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं कि आपके पास ये दो मोल हैं तो अपन यहाँ पर क्या कर सकते हैं, ये दोनों आर यहाँ पर लग गए और यहाँ पर क्या बच गया आपके पास, C D C L two. Clear? जल्दी से बता दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर हो गई बात? ओके जी ओके, चलते हैं अगली अभिक्रिया पर। अब आती है अगली अभिक्रिया कौन सी बेटा, दूसरी अभिक्रिया है आपकी नाइट्राइल यानी कि साइनाइड के साथ, नाइट्राइल द्वारा। चले तो नाइट्राइल द्वारा अपन को रिएक्शन करानी है तो अपने को क्या करना है, वही similarly C H three C H two C triple bond N plus C H three या C six H five M G. ये भी देखो कितना नाटक कर रहा है ना बोर्ड भी कि भाई आपको ज्यादा ना पढ़ा दें। C H three M G B R, ये किसकी उपस्थिति में होती है अभिक्रिया, ईथर, शुष्क ईथर की उपस्थिति में। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ से बंध टूटेगा, यहाँ से भी बंध टूटेगा, क्या बनेगा सी एच थ्री, देखो सी एच थ्री ठीक है, सी एच टू ठीक है, सी ठीक है, double bond single bond single bond C C, C six H five. ध्यान दिया करो मैं कैसे लिखती हूँ, क्योंकि H इस तरफ क्यों लिखा, क्योंकि एक बंद यहाँ खाली है, तो पूरे के पूरे बंद बने हुए हैं। N फिर M G B R. Clear? जल्दी बोलो जल्दी, सही है। अब इसकी रिएक्शन आपको क्या करानी है, अब आपको इसकी अभिक्रिया करानी है किसके साथ, अब आपको इसकी रिएक्शन करानी है एच थ्री ओ पॉजिटिव के साथ, राइट। अब यहाँ से क्या होगा, बंद टूटेगा, टूटेगा, यहाँ पर अपन एच टू ओ लिखें तो अपने पास आंशिक अपघटन होगा और अपने पास क्या बनेगा, अपने पास बन जाएगा C two H five C double bond O C six H five plus M G, इधर बी आर, इधर एन एच टू। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, क्लियर हो गया। जल्दी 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 उतारो भाई। अब एक लास्ट रिएक्शन रही है और विरचन की विधियां खत्म। जल्दी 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 जल्दी। लास्ट अभिक्रिया कौन सी है? फ्रिंडल क्राफ्ट अभिक्रिया। फ्रिंडल क्राफ्ट अभिक्रिया। ओके जी, ओके, यस जी यस, आ जाइए। फ्रिंडल क्राफ्ट हमें वही बात है, सिमिलरली अपन जैसे बेंजीन रिंग है उसके ऊपर अपन क्या करते हैं, किसकी रिएक्शन होती है, C double bond O H, इसकी रिएक्शन अपन करवाते हैं। जब इसका क्या किया जाता है, इसके रिएक्शन अपन किसके साथ कराते हैं, बेंजीन की रिएक्शन, बेंजीन की रिएक्शन एसिल क्लोराइड के साथ कराते हैं। तो यहाँ से H रिमूव, ये यहाँ अटैक, ये यहाँ अटैक, निर्जल A L C L three की उपस्थिति में क्या बन जाता है, ओके बन गया ketone. यस यस यस, तो बनता है इस प्रकार। विरचन की सारी विधियां कंप्लीट हो चुकी हैं। आई होप आपको सारी रिएक्शन समझ में भी आ चुकी है। आप यहाँ तक आप अच्छे से पढ़ना, अच्छे से नोट्स बनाना ताकि सभी बातें क्लियरली समझ में आ जाए। सबसे पहले लिखा गया है कि आपके पास क्या है, आपके पास ऐल्डिहाइड के 40% जलीय विलयन में फॉर्मेलिन कहते हैं। ऐल्डिहाइड के 40% जलीय विलयन यानी कि आपके 100% सॉल्यूशन में 60% जल है और 40% क्या है भाई, ऐल्डिहाइड है। वो भी कैसा, फॉर्मेल्डिहाइड। आपने फॉर्मेलिन नाम तो सुना होगा, अगर जिन बच्चों के बायोलॉजी है उन्होंने तो सुन ही रखा होगा, क्योंकि जितने भी स्पेसिमेन वहां पर लैब में रखे गए हैं वो किस सॉल्यूशन में रखा जाता है कि उनमें सड़ने की बदबू ना आए, वो बिल्कुल फ्रेश नजर आए सालों तक, तो उन्हें किस में रखा जाता है, फॉर्मेलिन में रखा जाता है, यानी ऐल्डिहाइड के 40% जलीय विलयन में रखा जाता है। क्लियर? यह कीट कीटाणुनाशी पदार्थ है। ऐल्डिहाइड, फॉर्मेल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड, एसीटोन तीक्ष्ण गंध युक्त पदार्थ हैं, यानी इनमें बहुत ही तीक्ष्ण गंध आती है, जिससे कि एक बार से यूं लगता है नाक में जलन जैसी भी फीलिंग आने लग जाती है। कार्बन की संख्या बढ़ने के साथ साथ तीक्ष्ण गंध का आसा आना कम हो जाता है, जबकि सुहावनी गंध जैसे कि अपन देखते हैं कि यदि कार्बन की संख्या लगातार बढ़ती जाए तो वहां पर क्या होगा कि वो जो तीक्ष्ण गंध है वो थोड़ी सी अच्छी स्मेल लगने लगेगी, आपको अच्छा लगने लगेगा इसकी स्मेल से। ओके, सुहावनी गंध का मतलब ये है। फॉर्मेल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड, एसीटोन जल के साथ हाइड्रोजन बंध बना लेते हैं, क्योंकि इनके पास ऑक्सीजन है जो क्या है, अधिक विद्युत ऋणी तत्व है, अधिक विद्युत ऋणी तत्व है जो हाइड्रोजन के साथ जुड़कर क्या करता है, कौन सा बंध बनाता है, हाइड्रोजन बंध बनाता है। क्लियर? कार्बन की श्रृंखला जैसे जैसे बढ़ती जाती है जल के अंदर विलयता धीरे धीरे घटती जाती है। क्यों? क्योंकि जो कार्बन की श्रृंखला होती है वो जल विरोधी होती है। क्या होती है बेटे? जल विरोधी होती है। ओके डन, क्लियर, बात समझ में आ गई। तो ये यही कहना चाहते हैं कि जल में विलयता धीरे धीरे क्या हो जाती है, कम हो जाती है। ओके, अगर बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, चलते हैं आगे। अब ये कह रहे हैं कि अल्कोहल का क्वथनांक कार्बोनिल यौगिकों से अधिक होता है, क्योंकि अल्कोहल में अंतराणुक हाइड्रोजन बंध का कारण सगुणन होता है। क्या कहना चाहता है? अल्कोहल का क्वथनांक कार्बोनिल यौगिक से अधिक होता है। कार्बोनिल का मतलब होता है ऐल्डिहाइड और कीटोन। क्लियर बेटा? ऐल्डिहाइड और कीटोन से अधिक होता है किनका? अल्कोहल का क्वथनांक, क्योंकि अल्कोहल में अंतराणुक हाइड्रोजन बंध के कारण सहगुणन होता है। अल्कोहल में अगर आप देखेंगे तो ये जल के अणु के साथ प्रॉपरली बॉन्डेड हो जाएगा और वहां पर कौन सा बंध बनाएगा, अंतराणुक हाइड्रोजन बंध। अब ये बंध टूटेगा नहीं आसानी से, तो आपको तापमान ज्यादा देना पड़ेगा और ज्यादा तापमान देने की वजह से क्या हो जाएगा, क्वथनांक ज्यादा हो जाता है। क्लियर? बात समझ में आ गई। और सहगुणन का मतलब होता है जुड़ना, अणुओं का सहगुणन मतलब अणुओं का आपस में जुड़ना। क्लियर? Okay done. कार्बोनिल यौगिक में कीटोन का क्वथनांक अधिक होता है क्योंकि ऐल्डिहाइड की तुलना में कीटोन अधिक ध्रुवीय है। ध्रुवता का मतलब होता है कि अगर किसी के पास पार्शियली आप बात करें और धनायन और ऋणायन आ जाता है, ऋणायन आ जाता है पार्शियली, तो वहां पर अपन देखते हैं कि अपने पास जो क्रियाएं होती हैं तो उनमें जो बंध होता है ध्रुवीय बंध बेटा वो क्या हो जाता है, वो हो जाता है आपका क्या, वो हो जाता है अत्यधिक किसके साथ जुड़ जाता है, उसका ध्रुवीय मॉलिक्यूल के साथ, जैसे एच टू ओ के साथ आसानी से बंध बना लेगा। तो आसानी से बंध बनाने का प्रबल बंध हो गया, और प्रबल बंध हो गया तो क्वथनांक क्या हो जाता है, अधिक हो जाता है। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, कार्बोनिल यौगिकों का क्वथनांक ईथर से अधिक होता है क्योंकि ईथर कम ध्रुवीय होते हैं। ईथर का मतलब होता है आर ओ आर। अब इसके पास में लोन पेयर है तो ये पार्शियली जो है ऋणायन नहीं बनाना चाहेगा, धनायन या ऋणायन चार्ज इस पर कम आने की कोशिश करेंगे क्योंकि इसके पास में लोन पेयर एग्जिस्ट कर रहे हैं, दोनों तरफ कार्बन है जिससे वो संतुष्ट है, इसलिए ध्रुवता कम, इसलिए वो हाइड्रोजन के साथ बंध बनाएगा कम, कम बनाएगा तो इनके गलनांक क्वथनांक भी क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। ओके चले बेटा आगे। एल्केन के अणुओं के मध्य दुर्बल वॉन्डरवाल बल होते हैं, इसका क्वथनांक सबसे कम होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी से चलूं आगे। ओके डन। अब चलते हैं हम आगे अपना अगला पॉइंट, रासायनिक अभिक्रिया। अब रासायनिक अभिक्रिया कौन-कौन सी है, कितने प्रकार की होती है, उसके बारे में एक बार चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, रासायनिक अभिक्रिया की मैं बात करूं बेटा तो टोटल रासायनिक अभिक्रिया जो है वो पांच प्रकार की बताई गई है, जिसमें ऐल्डिहाइड कीटोन बोथ रिएक्शन भी है और कुछ केवल ऐल्डिहाइड है, कुछ केवल कीटोन है। ओके, तो हम पांच अभिक्रियाओं को बेसिकली स्टडी करेंगे। जिसमें पहली है नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया। नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया। ओके चलें बेटा, क्लियर हो गई। वहीं पर अगर दूसरे की बात करें तो दूसरी अभिक्रिया है आपकी अपचयन, तीसरी है आपकी क्या बेटा, ऑक्सीकरण, चौथी है आपकी अल्फा हाइड्रोजन, अल्फा हाइड्रोजन के कारण होने वाली अभिक्रिया, ठीक है। और लास्ट में आती है अन्य अभिक्रिया। आप बच्चों को ये चार्ट बनाना है ताकि आपको ये पता रहे कि हमें रासायनिक अभिक्रियाएं कौन-कौन सी पढ़नी है। आज अपन जो है नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया और अपचयन अभिक्रिया को स्टडी करेंगे। ओके डन, बात समझ में आ गई। तो हम इसके प्रकार को ही आज स्टडी करते हैं, कल हम इसका इंडिविजुअल चार्ट बनाएंगे और फिर इसकी स्टडी करेंगे। ठीक बात है, ताकि आप कंफ्यूज्ड ना हो, इसलिए मैंने इसी तरीके का एक प्रोफॉर्मा आप लोगों के लिए सेट किया है। चलूं आगे, ठीक है, चलते हैं आगे। आज अपन पढ़ने वाले हैं कौन-कौन सी अभिक्रियाएं। एक तो अपन पढ़ेंगे नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया, राइट, जिसके अंदर आपको कितने प्रकार की अभिक्रिया पढ़नी है, तीन प्रकार की अभिक्रियाएं पढ़नी है। तीन अभिक्रियाएं कौन-कौन सी हैं? तो सबसे पहले आपको कौन सी अभिक्रिया पढ़नी है, नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया की क्रियाविधि। ओके बेटा, बात समझ में आ गई। सेकंड आएगी अभिक्रियाशीलता। ओके, थर्ड आती है नाभिक स्नेही योगात्मक तथा योगात्मक विलोपन अभिक्रिया। अब इसमें आपको कितनी अभिक्रियाएं पढ़नी है? इसके अंदर आपको पढ़नी है बेटा पांच अभिक्रियाएं। कितनी अभिक्रियाएं पढ़नी है? पांच अभिक्रियाएं। जरा सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे, पांच कौन कौन सी अभिक्रियाएं हैं। तो सबसे पहले अभिक्रिया है आपका HCN के साथ संयोजन। किसके साथ बेटा? HCN यानी हाइड्रोजन साइनाइड के साथ संयोजन। फिर आता है सोडियम बाई सल्फाइड, सल्फाइड के साथ अभिक्रिया। तीसरी आती है आपकी कौन सी? ग्रिन्यार अभिकर्मक के साथ, ग्रिन्यार अभिकर्मक के साथ। चौथी आती है एल्कोहल अल्कोहल का संयोजन यानी जुड़ना, ठीक है। और लास्ट आती है आपकी अमोनिया व्युत्पन्नों के साथ, अमोनिया व्युत्पन्नों के, के साथ, ठीक है बेटे, बात समझ में आ गई। और वहीं पर यदि मैं दूसरी बात करूं, दूसरे प्रकार की बात करूं तो वो होता है क्या आपका अपचयन, राइट। और ये जो अपचयन है इसके अंदर जो रिएक्शन है वो कौन-कौन सी है, अल्कोहलों के अपचयन द्वारा, अल्कोहल के अपचयन द्वारा, अल्कोहल में अपचयन द्वारा होगा, अल्कोहल, अल्कोहल में, अल्कोहल में अपचयन द्वारा, ठीक है। और दूसरा क्या होगा बेटा, दूसरा होगा हाइड्रोकार्बन में अपचयन। क्लियर? अगर बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। अब आपको ऐसा चार्ट बनाना है, जल्दी से बना लीजिए ताकि हम आज की इस पाठशाला को क्या कर सकें, शुरू कर सकें, ठीक है। चले जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट, ओके आ जाओ जी। सबसे पहले आप आज क्या पढ़ने वाले हैं, आज आप पढ़ने वाले हैं कौन सी अभिक्रिया। सबसे पहले नाभिक स्नेही योगात्मक, योगात्मक अभिक्रिया। बेटा ध्यान देंगे, नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया का मतलब क्या होता है। अपने पास क्या है, एक कार्बोनिल कंपाउंड है, ठीक है, जिसके अंदर अपन ऐल्डिहाइड भी बोलते हैं और जिसको अपन ketone भी बोलते हैं, ठीक है। अब इसके ऊपर जब अटैक होगा तो यहाँ माइनस यहाँ प्लस, यानी अब यहाँ पर क्या होगा, ये नाभिक, ये जो क्या है इलेक्ट्रोफिलिक है, इसके ऊपर कोई नाभिक स्नेही अटैक करेगा, राइट। अब ये नाभिक स्नेही जब अटैक करता है तो किस प्रकार अटैक करता है, नाभिक स्नेही का मतलब होता है न्यूक्लियोफिलिक वहां अटैक करेगा जहां प्लस चार्ज होगा, क्लियर।
ये कहाँ पर अटैक करे या उस समय इसकी स्थिति क्या हो, कार्बोनिल कंपाउंड की स्थिति कैसी होनी चाहिए ताकि न्यूक्लियोफिलिक उसके ऊपर अटैक कर सके। तो इसलिए आपको सबसे पहले क्या पढ़नी है, इसकी क्रिया विधि, उसके बाद में इसकी रिएक्टिविटी कैसी होगी, देन अपन आएंगे एक्चुअल में रिएक्शन कौन-कौन सी होती है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो अपने को पता चल गया ना कि नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया जो आप पढ़ रहे हैं वो होती क्या है। किसी भी नाभिक स्नेही का, किसी नाभिक स्नेही का किसके ऊपर, इलेक्ट्रोफिलिक पर अटैक क्या कहलाता है, नाभिक स्नेही योगात्मक मतलब जुड़ना और विलोपन मतलब हटना और प्रतिस्थापन मतलब किसी को हटाकर उसकी जगह खुद आ जाना। तीनों बातें क्लियर है, डन। तो चलते हैं सबसे पहले क्या नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया जो है उसकी क्या योगात्मक अभिक्रिया की क्या क्रिया विधि। ठीक है जी, बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल। चलें आगे, ओके डन। अब आते हैं आगे, अब अपन देखते हैं कि इसकी क्रिया विधि ये क्या कहना चाहता है। ये कहना चाहता है कि जब भी किसी कार्बोनिल कंपाउंड पर कोई भी न्यूक्लियोफिलिक अटैक करेगा तो मेक श्योर कि आप जब भी इस पर अटैक कराएं तो आप पहले तो ये बंद को तोड़ें और इस तरह से नजर आए, और दूसरी बात आप ये देख लें कि न्यूक्लियोफिलिक जब भी अटैक करे तो वो हमेशा कार्बोनिल कंपाउंड के कार्बन पर हमेशा लंबवत अटैक करना चाहिए, यानी कि वो उस कागज के तल पर जहां पर कार्बोनिल कंपाउंड रखा गया है उसके हमेशा लंबवत होना चाहिए। और लंबवत वो तभी हो पाएगा जब उसके पास त्रिविमीय बाधा कम होगी। त्रिविमीय बाधा का मतलब तो आप सब जानते हैं, वो मैंने टेंथ अपना जो हेलो एल्केन्स हेलो एरिन्स थे उसी में समझा दिया था, राइट। बात समझ में भी आ गई है। तो हमेशा क्या होना चाहिए, लंबवत। और तो लंबवत का मतलब क्या होता है, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे कि अपन जब भी अटैक करेंगे तो इस कार्बोनिल कंपाउंड में अपन देखेंगे कार्बन, यहाँ पर जो एक कंपाउंड आप जोड़ेंगे वो डैश डैश से आएगा, दूसरा आप जोड़ेंगे वो क्या होगा, इस तरह से सॉलिड आएगा, तीसरा इस तरह से, चौथा इस तरह से। यानी ये एक कागज के तल की स्थिति है जिसमें इसका मतलब होता है कि ये कंपाउंड कागज के तल के पीछे है, राइट, ये ऊपर है और ये कागज के तल में है, ठीक है। जैसे कागज है, ठीक है, मैं समझा देती हूँ। ठीक है, यहाँ पर सेंटर में मॉलिक्यूल है, अब इसके पीछे कोई मॉलिक्यूल होगा तो कैसे दिखेगा तो नहीं, तो हमें उसे डैश डैश करके दिखाना है। अब इसके ऊपर होगा तो उसे आपको इस तरह दिखाना है, और कागज के तल में है तो उसे एकदम डार्क लाइन से दिखाना है। ठीक, उनका अरेंजमेंट इस तरह से होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो अब चलते हैं आगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो आर और एच लिख सकती हैं, और यहाँ पर चाहें तो आप आर और आर लिख सकते हैं, ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। ओके बेटा, समझ में आ गई होगी बात। चलो जी, ओके डन। तो यहाँ पर आपने क्या लिख दिया, यहाँ पर लिख दिया आपने आर, यहाँ पे लिख दिया आपने एच। ठीक है, हमेशा इस तरह से ही अरेंज करना है आपको, तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं, एच और यहाँ पर आर। अब आपके पास क्या आया, ऑक्सीजन नेगेटिव, और यहाँ पर क्या आ गया बेटे, अपने पास आ गया एक न्यूक्लियोफिलिक। क्लियर बात समझ, क्योंकि यहाँ पर आंशिक क्या था, धनावेश था। ठीक है, अब अपन देखते हैं कि यहाँ पर यदि आप किसकी प्रोटॉन का अटैक करा दें तो ये इसके साथ जुड़ जाएगा और ये रिएक्शन हो जाएगी कुछ यूं, यहाँ H, यहाँ पर क्या आ गया आर, और यहाँ पर क्या आ गया H, और ये हो गया आपका न्यूक्लियोफिलिक। सबको समझ में आ गया तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। क्लियर हो गया तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। ओके डन बेटा, ओके ओके ओके, समझ में आ गई बात। तो ये है इसकी मैकेनिज्म, यानी कि कार्बोनिल पर न्यूक्लियोफिलिक कैसे अटैक करता है, ये सेम इसी की तरह हो जाएगा। क्लियर, आप खुद बना सकते हैं। चलूं आगे, ओके जी ओके, आ जाइए। अब आती है सेकंड आता है आपका क्या इसके अंदर, अभिक्रियाशीलता। अभिक्रियाशीलता, अभिक्रियाशीलता का मतलब रिएक्टिविटी कैसी होती है, यानी आपके पास दो कंपाउंड है, एक तो आपके पास क्या है R C double bond O H है, वहीं आपके पास क्या है बेटे ketone है, R C double bond R है। ठीक बात है। अब आपने यदि इसकी क्रियाशीलता को आपको देखना है, अच्छा पीछे वाली जो रिएक्शन है ना इसमें ये मध्यवर्ती बनता है, अच्छा मैं भूल गई बताना, मध्यवर्ती बनता है। ये मध्यवर्ती जो होता है अनस्टेबल होता है, तो अपने पास क्या बन जाता है, उत्पाद बन जाता है एक योगज उत्पाद। ओके, बात समझ में आ गई। तो चलते हैं, एक चतुष्फलकीय है ना मध्यवर्ती।
क्लियर बेटा? ओके डन। अब चलते हैं यहाँ पे। अपने पास क्या है? अपने पास दो क्या है बेटा, दो ग्रुप है, एक तो ऐल्डिहाइड है और एक ketone है। तो ऐल्डिहाइड ketone की क्रियाशीलता को अपन बात करें तो हमेशा ध्यान रखो कि ऐल्डिहाइड से ज्यादा क्रियाशील कौन होता है, ketone. ऐल्डिहाइड की अभिक्रियाशीलता जो होती है वो ketone से क्या होती है, ज्यादा होती है। ऐल्डिहाइड की क्रियाशीलता क्या होती है, ज्यादा होती है और ketone की कम। रीजन क्या है, ऐसा क्यों कह रही हैं मैम आप? ऐसा इसलिए कह रही हूं क्योंकि इसके अंदर त्रिविमीय बाधा जो है, त्रिविमीय बाधा जो है वो क्या है बेटा, कम है और इसमें क्या है, ज्यादा है। क्लियर, बात समझ में आ गई, राइट। इलेक्ट्रॉनिक और त्रिविमीय बाधा यहाँ कम है और यहाँ पर क्या है, ज्यादा है। साथ ही साथ ही इनमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की जो प्रवृत्ति होती है वो क्या होती है, वो कम हो जाती है। किसके अंदर, ऐल्डिहाइड और ketone की यदि मैं बात करूं तो ऐल्डिहाइड में तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति ज्यादा और यहाँ पर क्या होती है, कम होती है। क्यों कम होती है? क्योंकि यहाँ ध्यान दो सब बच्चे, यहाँ पर दो ऐसे ग्रुप जुड़े हुए हैं बेटा जो क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन दान कर रहे हैं। आप सब जानते हैं अगर मैं यहाँ सी एच थ्री लिख दूँ, यहाँ भी सी एच थ्री लिख दूँ तो, तो इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं। तो अब यहाँ पर इसकी ध्रुवता थोड़ी कम हो गई। अब ये इलेक्ट्रॉन कार्बन जो है इस पर जो पॉजिटिव चार्ज है वो स्थायी हो जाएगा, तो यहाँ पर कोई भी न्यूक्लियोफिलिक जब आएगा तो ये आसानी से अटैक नहीं कर पाएगा। सेकंड, यहाँ पर दो बड़े-बड़े ग्रुप भी लगे हुए हैं जिसकी वजह से ये अटैक भी आसानी से नहीं कर सकेगा। राइट, बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर बात करूं तो यहाँ पर एक तो अटैक आसानी से होगा, सेकंड इलेक्ट्रॉन देने वाला एक ही ग्रुप है इसलिए इलेक्ट्रॉन की कमी है तो न्यूक्लियोफिलिक यहाँ पर आसानी से अटैक कर सकेगा। तो अटैक करना, किसी के साथ जुड़ना, यही क्या है, एक अभिक्रियाशीलता कहलाती है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी पूछा जाता है। क्लियर, चलो आगे आ जाओ जी, आ जाओ। अब चलते हैं आगे। अब आती है अपनी तीसरी अभिक्रिया फाइनली, जिसे अपने को आज क्लियर करना ही है, वो क्या होगी, वो है नाभिक स्नेही, नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया तथा योगात्मक विलोपन अभिक्रिया।
क्या मतलब है इसका, आप क्या कहना चाह रहे हैं? विलोपन और योगात्मक का मतलब है कई बार जुड़ना और जुड़ने के साथ ही किसी मॉलिक्यूल का क्या हो जाना, अलग हो जाना। तो इसमें सबसे पहले आपको रिएक्शन मैंने कौन सी बताई थी, HCN के साथ अभिक्रिया, यानी हाइड्रोजन साइनाइड के साथ अभिक्रिया। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो अब HCN के साथ में रिएक्शन कैसे होती है, जरा सभी बच्चे ध्यान देंगे। देखो मैं बहुत ही क्लियरली आपको बता रही हूँ बेटा, अगर आप फिर भी इधर-उधर की बातें कर रहे हैं तो ये समय आपका वेस्ट हो रहा है, जबकि मैं चाहती नहीं, मैं चाहती हूँ कि समय को इन्वेस्ट करो तुम मेरे साथ, ताकि इसका तुम्हें रिटर्न अच्छा मिल जाए, क्योंकि हमेशा समय को अच्छी जगह इन्वेस्ट करने से उसका हमेशा रिजल्ट पॉजिटिव ही रहता है। लेकिन, लेकिन आप जो है वो इधर-उधर की बातें करके समय को ज़ाया कर रहे हैं। क्लियर नहीं करो बेटा, बातें करने से कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन पढ़ने से बहुत कुछ मिलेगा। क्लियर? तो आ जाओ इधर देखो, बातें मत करो। तो पहली रिएक्शन है आपकी HCN के साथ में, दोनों तरफ होनी है। दोनों तरफ मतलब आपकी रिएक्शन कॉमन रिएक्शन में यदि लिखूं तो यहाँ पर C डबल बॉन्ड H और यहाँ पर R। वहीं पर मैं बात करूं तो यहाँ पर मुझे सेकंड रिएक्शन जो है वो किसके साथ बतानी है, ketone के साथ, राइट, आर और आर। ठीक बात है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे यदि यहाँ पर HCN की रिएक्शन करानी है बेटे, तो HCN की रिएक्शन जब मैं कराती हूँ तो ये टूट जाता है H plus और CN minus, वहीं पर ये बंद टूट जाता है, अभी मैंने बताया था माइनस, और ये क्या हो जाता है प्लस। ये आपका न्यूक्लियोफिलिक है जो यहाँ पर अटैक करेगा, राइट, और ये H इसके साथ, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा H C R, ऊपर क्या आ गया OH, और यहाँ क्या बन जाता है बेटा CN, राइट। साइनोहाइड, ये क्या लिख दिया आपने, साइनोहाइड्रीन। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। अच्छे से ध्यान रखोगे तभी बातें क्लियर होगी। सबको समझ में आ गई, ये रिएक्शन सबकी क्लियर हो जानी चाहिए। आ जाइए जी, अब मैं इसके अंदर आप चाहें तो मैं यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर सी और यहाँ पर क्या लिख सकती हूँ, H double bond O plus H C N cyanohydrin. Clear बेटा? ओके, एच सी एन के साथ रिएक्शन वही H plus C N minus, और यहाँ पर अपन देखते हैं ये माइनस और ये प्लस, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ प्लस, और प्रोडक्ट क्या बन गया बेटा आपके पास सी एच थ्री, यहाँ पर एच और यहाँ पर क्या बन गया ओ एच, और ये बन गया आपका सी एन, जो क्या है ट्रिपल बॉन्डेड है। ओके डन, क्लियर हो गई बात, तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके जी, आ जाइए। अब कीटोन के साथ सिमिलरली अपन वही बात करेंगे, एच सी एन, वहीं पर ये टूटेगा एच प्लस न सी एन माइनस, और यहाँ पर ये टूटेगा ये माइनस और यहाँ पर ये प्लस में, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ राजा प्लस, और क्या बन जाएगा प्रोडक्ट आर सी आर। अब आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि मैम क्या ये दोनों आर सिमिलर ही होंगे, क्या ये डिफरेंट हो सकते हैं? ऑफ कोर्स हो सकते हैं, समान भी हो सकते हैं और भिन्न भिन्न भी हो सकते हैं, तो इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर मैं यहाँ चाहूँ सी एच थ्री सी, यहाँ भी C H three C double bond O, यहाँ पर माइनस यहाँ पर प्लस, ओके। वहीं पर एच सी एन की रिएक्शन यदि मैं करवाऊँ तो यहाँ पर प्लस और यहाँ पर क्या आ गया बेटे माइनस, माइनस के साथ प्लस, प्लस के साथ माइनस, और प्रोडक्ट बन गया C H three C C H three, यहाँ आ गया ओ एच और यहाँ आ गया सी एन। ओके डन, बात क्लियर। तो फटाफट जल्दी से लाइक कर दीजिए, जितने भी बच्चे क्लास में जुड़े हुए हैं वो सब क्लास को लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि सभी बच्चों को पढ़ने का हक है, इसलिए उन्हें भी आप जोड़ो ताकि वो भी पढ़ सकें। कई बार चीज़ें नहीं करने से तो लगता है ना कि हमें आती ही नहीं है, जब तक आप उस चीज़ में पाँव नहीं रखेंगे तब तक पता क्या चलेगा कि आपको आता है या नहीं। ओके, और हमेशा जो चीज़ हार्ड होती है ना उसको पाने की चाह रखो ताकि इजी तो अपने आप ही मिल जाएगा। चलें आ जाइए जी, चलते हैं आगे। ओके डन, बात क्लियर हो चुकी है तो चलते हैं आगे। फर्स्ट क्लियर हो गई, सेकंड रिएक्शन। सेकंड रिएक्शन आपकी क्या है, एच सी एन के बाद में sodium hydrogen sulphide. Clear, sodium hydrogen sulphide, clear. Sodium hydrogen sulphide या सोडियम बाइसल्फाइड भी इसे कहते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है N A H S O, N A H S O three. Clear. इसे सल्फाइड, और जब ये रिएक्शन किसी के साथ कर लेता है तो सल्फेट, सल्फाइट ट बन जाता है, ड की जगह क्या लग जाता है ट। प्रोनाउंसिएशन भी क्लियर होना चाहिए। ओके चलिए जी, तो सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्शन जब आप करते हैं तो क्या बनता है, तो आइए जी वही अपने पास सिमिलरली दो कॉन्सेप्ट हैं, पहला कौन सा है और दूसरा कौन सा है जी। अपने पास पहली रिएक्शन है भाई क्या, अपने पास है सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर आर, यहाँ पर एच, प्लस अपने पास है N A H S O three, right. ये रिएक्शन करके क्या बनाते हैं, वहीं पर आपके पास रिएक्शन है R C double bond O R plus N A H S O three. Okay done, बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम।
अब आओ बेटा, ये बंद टूटा, यहाँ पर माइनस और यहाँ पर क्या आ जाता है प्लस। जैसे ही अपन बात करेंगे यहाँ से बंद टूटा तो ये आएगा Na plus और HSO3 minus. Clear यहाँ तक सभी बच्चों का? अगर हाँ तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। तो सबसे पहले क्या होगा बेटे, यहाँ से सोडियम यहाँ अटैक करेगा और यहाँ पर ये, तो क्या बन जाएगा आपके पास सी कंपाउंड आर, यहाँ पर क्या लग गया एच, यहाँ पर क्या बन गया बेटा, यहाँ बन गया ओ एन ए और यहाँ पर क्या बन गया H S O three. Clear? अब अपने को यहाँ पर एक चीज देखनी है, यहाँ पर हाइड्रोजन, अच्छा जोड़ने का क्रम भी ध्यान रखो, एस ओ थ्री एच। अब यहाँ से सोडियम और हाइड्रोजन का इंटरचेंज होता है, यानी कि प्रोटॉन स्थानांतरण होता है, क्योंकि अपने पास में क्या है, अपने को सोडियम ऑक्साइड नहीं बनाना है और अपने धातु ऑक्साइड नहीं चाहिए, अपने को अल्कोहल यहाँ पर चाहिए। तो अपन यहाँ पर क्या कर देते हैं, चेंज करके आर आर सी एच क्या बन गया ओ एच, और यहाँ क्या बन गया S O three N A. Clear? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। अब इस आर की जगह आप क्या लिख सकते हैं, C H three. Okay done. आ जाइए जी, अब अपन इस बात की करें तो यहाँ पर आप दोनों तरफ सी एच थ्री भी लिख सकती हैं और लिख सकते हैं, और इसके बाद में ये टूटेगा तो वही बात है एन ए प्लस और H O H S O three minus. यहाँ पर बंद टूटा, ये माइनस और यहाँ पर क्या लगा दिया प्लस। प्रोडक्ट क्या बना भाई, आर सी आर, यहाँ पर आ गया ओ एन ए और यहाँ आ गया एस ओ थ्री एच। प्रोटॉन का स्थानांतरण, धातु का स्थानांतरण प्रोटॉन के साथ, और अपने पास बन गया आर आर, यहाँ पर ओ एच और यहाँ पर बन गया S O three N A. बोलो जी बोलो, बात समझ में आई या नहीं? जल्दी से बता दो कि आपको बात का क्लियर हुआ या नहीं। Acid aldehyde bisulphate, acid aldehyde bisulphate, और ये क्या होगा, acetone bisulphate. Acid aldehyde bisulphide sulphite, और ये एसीटोन बाई सल्फाइट।
क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम लिख दो और कर दो लाइक क्लास को जल्दी से जल्दी से जल्दी से। अब समझ में आ रहा है, अब अच्छा लग रहा होगा, बिल्कुल लगना भी चाहिए। मैं कोशिश कर रही हूँ कि मेरे बच्चों को क्लियर हो जाए। ओके, चलते हैं आगे। अगली रिएक्शन जो है आपकी कौन सी है? Third reaction. अच्छा सभी बताओ कमेंट में लिखकर थर्ड रिएक्शन कौन सी है। मैंने चार्ट बनवाया था ना, जल्दी जल्दी बता दो थर्ड रिएक्शन कौन सी है। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक द्वारा। क्लियर? तो वही दो रिएक्शन अपने को ऐल्डिहाइड कीटोन के साथ करानी है, तो अपन कैसे कराएंगे भाई? बिल्कुल ऐसे ही कराएंगे। ऐल्डिहाइड की रिएक्शन अब मैं सीधा ही लिख रही हूँ, सी सी एच थ्री सी इधर H double bond O plus C H three M G B R. Clear? क्या बनेगा जी? यहाँ से टूटा, यहाँ प्लस, यहाँ पर माइनस, ये बंद टूटा, माइनस प्लस, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस। क्लियर? क्या बन गया? C H three C H, यहाँ पर भी सी एच थ्री और क्या बन गया? O M G B R. Grignard अभिकर्मक दिखने में बहुत बड़ा है लेकिन फिर भी डरपोक है। वो कहता है मैं हमेशा किसके साथ जाऊंगा? वाटर के साथ जाऊंगा, ताकि कभी कोई ग-, गुस्सा हो जाए मुझ पर, यदि उसको गुस्सा आ जाए तो उसको पानी के छींटे गिरा दूंगा तो वो क्या हो जाएगा? उदासीन हो जाएगा, राइट। तो वो भी यहीं पर ये क्या करेगा, H plus और OH माइनस, यहाँ से बंद टूटा, ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस के साथ प्लस और प्लस के साथ माइनस। क्लियर? क्या बनेगा जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। C H three C H, यहाँ पर क्या आया आपके पास? यहाँ क्या है? सी एच थ्री और यहाँ क्या आ गया बेटा? ओ एच। ये कितना डिग्री अल्कोहल है? वन डिग्री या टू डिग्री? जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताओ, सच्ची सच्ची फटाफट फटाफट। ये कितना है? C H three C H O H C H three, दो डिग्री है, हाँ या ना? जल्दी बताओ। चले अब वहीं पर कीटोन की बात करूं तो कीटोन में क्या होता है? C H three C C H three double bond O plus C H three plus C H three M G B R.
टूटा, यहाँ माइनस। यही एक ऐसी एकमात्र अभिक्रिया है जिसमें कार्बन पर माइनस चार्ज लगता है। जनरली सब पर कौन सा चार्ज लगता है कार्बन पर? हमेशा प्लस, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ प्लस। क्या बना बेटे? ये बन गया आपका C H three C C H three, ऊपर भी C H three O M G B R. M G B R डरपोक है तो किसके साथ जाएगा? वाटर के साथ। कैसे टूटेगा? H plus O H minus. अब यहाँ से बंद टूटा, माइनस प्लस, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ प्लस। क्या बना जी? C H three C C H three C H three O H. राजा इसको क्लियरली यदि आप देखना चाहते हैं तो सी एच थ्री ऊपर, फिर सी एच थ्री, फिर सी एच थ्री, फिर ओ एच। एक फंक्शनल ग्रुप जिसके कार्बन से अन्य तीन सी एच थ्री जुड़े हैं तो वो तीन डिग्री अल्कोहल हो जाता है। राइट, अगर बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। जल्दी करो भाई, टाइम बहुत कम है, जल्दी उतारो फटाफट फटाफट फटाफट, सभी बच्चे जल्दी से उतारेंगे। चले ओके जी ओके, आइए जी आगे चलते हैं। चौथी रिएक्शन बताओ जल्दी कौन सी है, सभी बच्चे कमेंट में लिखेंगे फटाफट फटाफट। चौथी रिएक्शन कौन सी है? अल्कोहल का जुड़ना, अल्कोहल का संयोजन, हाँ या ना? जल्दी बता दो, सब बच्चे बोल दो जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर? ओके जी ओके, आ जाओ। अब अल्कोहल का संयोजन करना है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो एग्जाम में पूछी जाती है, इवन NEET जेई के एग्जाम में भी पूछी जाती है। ये इंटरमीडिएट रिएक्शन के अंदर जो होती हैं उनके बीच में बनने वाली अभिक्रियाएं हैं जो कई बार पूछी जाती हैं, ठीक है। तो आ जाओ जी, आ जाओ, जल्दी से शुरू कर देते हैं। तो अल्कोहल का संयोजन करने के लिए अपन सबसे पहले देखते हैं अपने पास क्या है, ऐल्डिहाइड है, ठीक है जी, बिल्कुल है। अब इसकी रिएक्शन आपको अल्कोहल के साथ करानी है और वो अल्कोहल क्या है, C two H five O H, done. और ये हो गया आपका माइनस, ये हो गया आपका प्लस, ठीक है, बात समझ में आ गई। इस क्रिया में हमेशा अल्कोहल का H और ये क्या बन जाता है, O, तो यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, माइनस के साथ प्लस और प्लस के साथ माइनस। प्रोडक्ट क्या बनेगा राजा? प्रोडक्ट बनेगा बेटे C C H three H, यहाँ बन गया क्या, ओ एच, और यहाँ बन गया O C two H five. Aldehyde और कीटोन जब भी अल्कोहल के साथ रिएक्शन करते हैं और उनकी उस कार्बोनिल कार्बन की चारों संयोजकताओं में से एक संयोजकता पर OH है। ध्यान से सुनना मैं क्या कह रही हूं कि जब ऐल्डिहाइड हो या ketone हो, ये दोनों जब अल्कोहल के साथ रिएक्शन करते हैं तो अल्कोहल के साथ रिएक्शन के दौरान इस कार्बोनिल कार्बन की या इस, इस कार्बोनिल कार्बन की एक संयोजकता पर क्या हो, OH जुड़ा हो, तो हमेशा वहां पर शब्द क्या लगाना है आपको, हेमी। ऐल्डिहाइड है तो हेमी एसिटल्डिहाइड, और यदि आपके पास ketone है तो हेमी कीटेल कहेंगे, राइट। एसीटेल, हेमी एसीटेल और हेमी कीटेल। तो यहां पर इसका नाम क्या हुआ, हेमी एसीटेल। ये ध्यान रखने वाली बात है भाई, बहुत जरूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ये बात याद होनी चाहिए कि इसका नाम क्या है, ठीक है। जरा ध्यान देना, O C two H five और यहाँ पर नाम क्या लिखाना है, हेमी एसीटेल, ठीक है, क्लियर। अब चलते हैं आगे। अब इसके बाद में यदि आप वापस रिएक्शन कराते हैं किसके साथ, वापस C two H five O H के साथ, तो आप देखते हैं कि ये वाला OH और इसका H क्या बना देता है, क्या रिमूव कर देता है, एच टू ओ रिमूव कर देता है, और यहाँ पर ये जाके अटैक कर देता है, तो प्रोडक्ट बन जाता है C H three C H O C two H five O C two H five, जिसका नाम क्या है, एसीटेल। क्या नाम है राजा, एसीटेल, एसीटेल। सबका क्लियर है तो जल्दी से बता दो यस मैम, फटाफट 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 ये चीज भी उतार लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। ओके चलूं आगे, ओके डन, आ जाओ जी आ जाओ। अब चलते हैं इधर ketone की तरफ। तो वही ketone की तरफ यदि आप बात करें तो ketone में क्या हो जाता है, ketone में हो जाता है आपका क्या, वहीं पर C, C H three, C H three. बेटा आप इंडिविजुअल करके भी देख सकते हैं और आप डायरेक्ट करके भी देख सकते हैं। अगर डायरेक्ट आप करेंगे तो आपके पास सीधा ही, जैसे आपने क्या लिया C two O H O H C two H five C two H five. तो आप देखेंगे यहाँ से मॉलिक्यूल निकला और सीधा क्या बन गया, C H three C C H three, यहाँ पर क्या आ गया आपका O C two H five O C two H five. Clear? यानी आप खोल करके भी करेंगे तब तो आपका हेमी कंपाउंड दिखेगा, और डायरेक्ट करेंगे तो हमेशा डायरेक्ट में क्या बन जाता है, कीटेल बन जाता है। ये क्या बन गया, सीधा कीटेल। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए yes ma'am. Okay done, okay जी ओके। चलते हैं आगे। अपनी लास्ट अभिक्रिया कौन सी है भाई? अपनी लास्ट अभिक्रिया है अमोनिया व्युत्पन्नों के साथ। क्या? अमोनिया व्युत्पन्नों के साथ, अमोनिया व्युत्पन्नों के साथ, ठीक है। अब अमोनिया व्युत्पन्न कौन-कौन से हैं, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। अमोनिया व्युत्पन्न अपने पास एक तो है अमोनिया खुद है, उसके बाद है आपके पास हाइड्रोजन N H two, N H two, उसके बाद है आपके पास N H two O S hydroxylamine, उसके बाद आपके पास है N H two N H phenyl hydrazine, right. और उसके बाद है आपके पास क्या, two four six two four dinitrophenyl hydrazine, two four dinitrophenyl hydrazine. Clear? इसका नाम क्या है, अमोनिया, ठीक है। इसका नाम क्या है, हाइड्रेजीन। ओके, इसका नाम क्या है, हाइड्रोक्सी एमिन। इसका नाम क्या है, फेनिल हाइड्रेजीन। ओके, क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। सभी बच्चों को आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। सभी बच्चे जल्दी जल्दी जल्दी। अच्छा, एक और है मॉलिक्यूल जिसका नाम है क्या, सेमी कार्बेजाइड, है ना। उसका क्या है फॉर्मूला, मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, एक दो तीन चार पाँच और छः। छठी रिएक्शन में क्या है, N H two N H C double bond O N H two. ये क्या है आपका, सेमी कार्बेजाइड।
क्लियर बेटा? सबको बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 सभी बच्चे लिखेंगे जल्दी से। ओके डन। तो अब सबसे पहले मैं अमोनिया की रिएक्शन करवा रही हूँ ऐल्डिहाइड के साथ, मैं सबकी रिएक्शन करवाती हूँ और कीटोन की आप सब खुद करेंगे। ओके चलूं? यस आ जाइए, देखिए जल्दी से। अब मैं करवा रही हूँ सबसे पहली रिएक्शन किसके साथ जी? मैं करवा रही हूँ आपकी ऐल्डिहाइड के साथ, C double bond O C H three इधर एच, राइट। इसकी रिएक्शन करा रही हूँ मैं किसके साथ? एन एच थ्री, राइट। तो अपन इसको क्या लिख सकते हैं? H two N H. Yes और नो, जल्दी बताओ। क्लियर? तो अपने पास क्या होगा, यहां से क्या होगा, यहां से बंद टूटा, यहां से टूटा, समझ में आ गई? क्या बन गया प्रोडक्ट अपने पास? सी एच थ्री सी, यहाँ H double bond N H. Clear? हाँ या ना, जल्दी बताओ। माइन प्लस में क्या निकल गया? एच टू। मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। चलूं आगे, सेकंड रिएक्शन। सेकंड रिएक्शन में क्या होगी? C H three C H double bond O hydrogen H two N N H two, right. क्या बनेगा जी? एच टू ओ रिमूव हो गया और क्या बन गया? C H three C H, क्या हो गया? यहां से बन टूटा, double bond N N H two. क्या नाम है इसका? इसका नाम है हाइड्रेजीन। क्लियर? बात समझ में आ गई? हाइड्रोजीन है ये। तो अब ये क्या बन गया? एसिड ऐल्डिहाइड हाइड्रोजन। क्लियर? बात समझ में आ गई। अब थर्ड कौन सी है बेटा? इसके साथ रिएक्शन हो गई। अब अपने पास है क्या? C H three C H double bond O plus क्या? H two N O H, right. क्या नाम है इसका? हाइड्रोक्सिल, हिंदी में लिखना भाई, हाइड्रोक्सिल एमीन। क्लियर? चलें अब यहां से H two O फिर रिमूव हुआ और क्या बन गया, यहाँ पर एच टू ओ लिख देना बच्चों याद से, क्या प्रोडक्ट बनेगा, C H three C H, क्या जुड़ गया भाई, double bond N O H, इसे कहेंगे acid aldehyde aldehyde oxime. Okay done. साथ में क्या निकल गया, एच टू। सबको समझ में आ गई बात? यस और नो जल्दी से बता देंगे। क्लियर है? आगे चलो जी, अब आती है चौथी रिएक्शन। चौथी रिएक्शन क्या है? चौथी रिएक्शन है आपकी क्या? चौथी रिएक्शन है किसके साथ? चौथी रिएक्शन है भाई टू फोर नी phenyl hydrazine, N H two N H benzene ring, right? Clear? Okay, इसकी रिएक्शन किसके साथ करवानी है? इसकी रिएक्शन करानी है किसके साथ? कीटोन ऐल्डिहाइड के साथ, सी एच थ्री। यहाँ से क्या हुआ, एच टू रिमूव, और यहाँ पर प्रोडक्ट क्या बन गया भाई, ये बन गया आपके पास सी एच थ्री, यहाँ H double bond N N H, और यहाँ लिख दें क्या, बेंजीन रिंग। बात समझ आ गई, यस और नो? तो क्या नाम होगा इसका, जल्दी बताओ। एसिड ऐल्डिहाइड क्या, फेनिल हाइड्रेजोन, हाइड्रेजीन की जगह क्या लग जाएगा, हाइड्रेजोन। क्लियर? आ जाओ जी, फिफ्थ रिएक्शन क्या है? फिफ्थ रिएक्शन किसके साथ है? Two four six dinitro, two four dinitrophenyl hydrazine. तो C H three C double bond O plus क्या आएगा, H two N N H single bond, और यहाँ क्या लग गया, एन ओ टू, और यहाँ पे भी क्या लग गया, एन ओ टू। ये तो वैसे का वैसा ही रहना है, बस रिमूव क्या होना है, एच टू ओ। क्या बन गया, C H three C H double bond N N H, वही फेनिल, और उसके साथ में क्या, N O two N O two. Clear बेटा, बात समझ में आ गई? वही पर सेम नाम है, acid aldehyde two four dinitrophenyl hydrazone, right. और सिक्स्थ लास्ट रिएक्शन क्या है, C H three C H double bond O plus H two N N H C double bond O N H two, semi carbazide. समझ में आ गई, semi carbazone. Okay, C H three C H double bond N N H C double bond O N H two. Clear बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। हमेशा जो हाइड्रोजन है उसी का हाइड्रोजन रिमूव होगा, किसके लिए? वाटर मॉलिक्यूल के लिए। ध्यान रखना सभी बच्चे, ओके। अगर बात क्लियर हो गई है तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। जल्दी कीजिए, जल्दी जल्दी जल्दी। चलें बेटे, ओके जी ओके। लास्ट रिएक्शन अपन अब आते हैं अपना दूसरा, अपन पढ़ेंगे अब क्या? अपचयन। अपचयन में क्या पढ़ना है भाई? अपचयन में दो रिएक्शन पढ़नी है और दोनों रिएक्शन ही नेम रिएक्शन है। एक तो है क्लीमेंशन अपचयन, एक है वोल्फ किश्नर अपचयन, राइट। तो सबसे पहले अपने को देखना है कौन सा अपचयन करना है बेटे, एल्कोहल में अपचयन और दूसरा है हाइड्रोकार्बन में अपचयन, राइट। बात समझ में आ गई तो फटाफट। अब एल्कोहल में अपचयन यानी कि अब आपको क्या करना है, C H three H double bond O C C H three C H three double bond O, इसकी रिएक्शन क्या करनी है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो एक प्रबलतम अपचायक है वो क्या करेगा, यहां से बंध को तोड़ेगा, यहां पर फोर हाइड्रोजन देगा और वो हाइड्रोजन में से दो हाइड्रोजन ये और दो हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाते हैं। बात समझ में आई? क्या बन गया राजा? आपके पास बन गया सी एच थ्री सी इधर एच और यहाँ क्या बन गया, कितने एच लग गए, दोनों तरफ दो एच लग गए। यस और नो जल्दी बताओ। ये भी आप लोगों की तरह कभी-कभी गुस्सा हो जाता है लगता है, है ना। यहाँ भी एच, यहाँ भी एच। ओके डन, क्लियर हो गई समझ में। ये क्या बन गया, एथीन, एथेन। Okay done. वहीं पर यदि मैं इसकी बात करूं तो सिमिलरली लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, वहीं पर फोर हाइड्रोजन और क्या बन जाता है, C H three C H two C H three, propane. Clear बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। अब जब हाइड्रोकार्बन की अपन बात कर रहे हैं तो वहां पर दो रिएक्शंस आपको पढ़नी है, कौन कौन सी? एक तो पढ़नी है आपको क्लीमेंशन अपचयन क्लीमेंसन अपचयन और दूसरा पढ़ना है वॉल्फ किश्नर। ये वैज्ञानिक थे दोनों भाई भाई, किश्नर अपचयन। ओके, इन्होंने मिलकर ये दिया था। तो क्लीमेंसन अपचयन और वॉल्फ किश्नर में क्या फर्क है? कुछ नहीं। यहाँ पर आपको क्या लेना है, जेडन, और क्या लेना है बेटा, एच जी मॉलिक्यूल लेना है और एच सी एल के साथ में। और वहीं पर यदि मैं क्लीमेंसन की बात करूं तो वहां पर आपको क्या लेना है बेटा, क्लीमेंसन अपचयन में आपको लेना है क्या, एक तो हाइड्रोजीन N H two N H two और दूसरा फिर आपको लेना है क्या, ethylene glycol C H two O H C H two O H. Okay, और दोनों से ही बनना तो क्या है, एल्केन। ओके, कैसे बनती है वो मैं आगे दिखा देती हूँ। क्लियर? ये बात आपको ऐसे याद रखना है। चलो आ जाओ। अब अपने को सबसे पहले क्या निकालनी है, कौन सी है, क्लीमेंसन अपचयन। ओके, तो क्लीमेंसन अपचयन में क्या करना है, C H three C H double bond O plus Z N और क्या है, एच जी की उपस्थिति में आपको रिएक्शन करानी है एच सी एल के साथ। और जैसे आप रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर बंध टूटेगा, टूटेगा तो यहाँ से हाइड्रोजन जो है वो यहाँ पर और यहाँ पर ऐड हो जाएंगे और आपके पास क्या बन जाएगा, ओ, ओ पीछे वाली रिएक्शन में अपन ने एल्केन कैसे बना दिया, यहाँ क्या बनना है, दो हाइड्रोजन लेके गए, क्या बनाना है बेटा, ध्यान दो ध्यान दो, यहाँ से बंध टूटेगा और यहाँ पर क्या बनेगा, एल्कोहल। यहाँ पे भी क्या बनेगा, C H C H three alcohol, one degree two degree. Okay चले, और हाइड्रोकार्बन में अपचयन मतलब कि यहाँ पर क्या होगा, चले जी आ जाइए। तो यहाँ पर ये हो गया क्लियर, यहाँ पर आ गई दो बंद जैसे ही आए तो यहाँ पर क्या होगा, दो हाइड्रोजन से ये एच टू ओ रिमूव हो जाएगा और यहाँ दो हाइड्रोजन ले क्या बन जाती है, एल्केन बन जाती है, C H three C H C H two. Clear? क्या बन गया आपके पास, एथेन। अब कीटोन की आप खुद करेंगे, यस और नो? बिल्कुल बिल्कुल। और अब आती है इसके अंदर अपने पास क्या, वॉल्फ किश्नर, वॉल्फ वॉल्फ किश्नर, ठीक है। वॉल्फ किश्नर अपचयन में क्या होता है, कुछ नहीं, आपको लिखना है सी एच थ्री इधर सी इधर H double bond O plus H two N N H two hydrazine, ये बंद बना। यहाँ पर आई क्या, C H three H, यहाँ डबल बॉन्ड से क्या जुड़ गया, double bond N N H two, यहाँ पर क्या रिमूव हो गई, माइनस एन टू, किसकी उपस्थिति में, ethylene C, C H two, C H two O H, C H two O H, ethylene glycol की उपस्थिति में, और क्या बन गया, alkane, C H three C H three. Okay done, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। सबका क्लियर है? ओके डन। तो ये थी आपकी आज की रिएक्शंस। अब आधा जो अपना अगला पोर्शन है वो अपन बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो अच्छे से पढ़ते रहो, खुश रहो, मस्त रहो, लेकिन पढ़ने में बेटा कोई कोताही नहीं, पक्का? चलो आगे, okay bye bye, take care, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो। Thank you.